एक चेतावनी है वीडियो स्टार्ट करने से पहले, शॉर्ट्स और रील देखने वाले लोग जो हैं इस वीडियो को बंद कर दें, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी लंबी रहने वाली है। <laughs> अक्सर क्या है कि आज के डेट में लोगों की आदत बन चुकी है कि जो स्पैम है चीज़ों को देखने का बहुत छोटा होता जा रहा है। इसकी वजह से जो लंबी वीडियो है, खासकर जो एजुकेशनल वीडियो हैं, वो लोग ज़्यादा फोकस देकर नहीं देखते हैं। ये मैंने अक्सर देखा है, पर लेकिन जो देखेगा उसके लिए मैं गारंटी देता हूँ हंड्रेड परसेंट आप लोग अगर ये वीडियो लास्ट तक देखता है जो भी, सबसे पहले तो पीठ थपथपा लेना, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो एंड तक टिक नहीं पाते हैं। और इसी के साथ में आप लोगों का एक महीने का करंट अफेयर जो भी इंपॉर्टेंट पूरे महीने का अंदर निचोड़ होगा वो सारा इस वीडियो के एक सिंगल वीडियो के अंदर आप लोगों का कवर होने वाला है। तो अच्छे से टकटकी लगाकर देखना ताकि वीडियो के एंड तक आप लोगों के माइंड से बिल्कुल सारी चीजें जो हैं एकदम बिल्कुल ही क्लियर हो जाएं। और इसी के साथ में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ये जो वीडियो होती है ये हर एक एग्जाम में आप लोगों को फायदा पहुंचाएगी। पर इसको डिटेल में डिस्कस करता हूं मैं, रीजन क्या है, क्योंकि मेन फोकस यहां पर आप लोगों को UPSC देखने को मिलेगा। पर लेकिन दूसरी भी एग्जाम की अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं, जैसे CDS हो गया, NDA हो गया, स्टेट पीसीएस हो गया, तो आप लोगों के लिए तो बहुत ही अच्छी है, क्योंकि डिटेल में चीजें हो जाएंगी तो बहुत सारे लोगों से आप लोग वैसे ही आगे निकल जाओगे। ठीक है, तो ये बताइए कौन रियलिटी में इस वीडियो का इंतजार कर रहा था और कौन ये है कि चलो आ गई है तो देख लेते हैं। जो इंतजार कर रहे थे उनके लिए ये और भी अच्छी होगी, क्योंकि उन्हें कहते हैं कि वो कहते हैं कि आप लोगों ने सुना होगा कि सब्र का फल मीठा होता है, तो ऐसे आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। तो काफी शानदार ये डिस्कशन रहेगा। जैसे ही वीडियो कंप्लीट होती है इसके बाद में फिर आप लोग आसानी से जाकर इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो हिंदी और इंग्लिश में पीडीएफ आप लोगों को मिलेगी, तो ये भी आप लोगों के लिए फैसिलिटी अवेलेबल आप लोगों को देखने को मिलेगी। पर उसके लिए थोड़ा सा इंतजार कर लेना एक दो दिन का, तब तक इसको ट्रांसलेट कर कर प्रोवाइड करा देंगे, इंग्लिश वाली इमीडिएटली प्रोवाइड करा देंगे। ठीक है, तो आइए डिस्कशन आगे बढ़ाएंगे, सारी चीजें एक एक कर कर देखेंगे। जहां भी कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी होगी तो बताना, फिर उसको दूर कर कर आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। ओके, बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट पोर्शन है। यहां पर हम लोग बात करेंगे रिपोर्ट और इंडेक्स के बारे में। छोटा सा पोर्शन है, कुछ कम ही न्यूज है पर लेकिन इंपॉर्टेंट है, एक एक कर कर यहां पर देखते हैं। दोस्तों इस न्यूज के ऊपर स्टार लगा लेना, क्योंकि ये एक ऐसी न्यूज है जो कि करंट प्लस स्टेटिक का एक मिक्सचर आप लोगों को दिखाएगी। इसमें क्या बात की जा रही है कि फ्रीडम ऑफ प्रेस, यानी कि एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि जिसको डेमोक्रेसी का फोर्थ स्तंभ बोला जा रहा है, वो रिसेंटली अभी यहां पर उसकी इंडिपेंडेंसी घटती हुई नजर आई है, ये बात यहां पर बोली गई है। आप लोगों को एक ऐसा देश धरती पर देखने को मिलेगा जिसका नाम है चाइना। चाइना के अंदर में आज की डेट में सारी चीजें खुद की हैं और एक तरीके से बोल सकते हैं उनको अपनी मर्जी से कुछ भी करने की आजादी नहीं है। तो इसमें 29 कंट्री टॉप पर देखने को मिलेगी और चाइना भी नाइन्थ ईयर यहां पर वर्स्ट कंडीशन होती है आप लोगों को नजर आ रही है, जिसमें इंटरनेट फ्रीडम के बारे में हम लोग बात करते हैं।
अभी जो इंपॉर्टेंट है, ईरान के अंदर में भी काफी लार्ज स्केल पर इसको कंट्रोल करने की कोशिश की गई है। तो ग्लोबल इंटरनेट फ्रीडम डिक्लाइन हो रहा है तेरहवें साल से लगातार, यानी कि आज की डेट में जो दुनिया है वो इंटरनेट को फ्री देखना पसंद नहीं करती है। या तो आप लोग ऐसा बोल सकते हो, पर यह बोलना गलत होगा। क्यों? क्योंकि दुनिया तो देखना पसंद करती है, पॉलिटिकल अथॉरिटी उसको देखना पसंद नहीं करती है, क्योंकि उनके बारे में अक्सर चीजें वहां पर लिखी जाती हैं। तो इसके चलते फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ऊपर में इंपैक्ट पड़ता है। इसमें क्वेश्चन क्या बन जाता है अक्सर, सबसे पहले तो इसके बारे में बात करेंगे है क्या, तो इसके बारे में बात करेंगे है फ्रीडम हाउस रिपोर्ट। दूसरा यहाँ पर ये किन किन इंडिकेटर को रखकर यहाँ पर तैयार की जाती है, इसके बारे में हम लोग पब्लिश करेंगे। तो ये देखेंगे यहाँ पर एक पर्टिकुलर इंडेक्स जो है हमारे देश के अंदर में, यहाँ पर दो चीजें क्या कवर कराऊंगा मैं आप लोगों की, तीन चीजें आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पर तो ये फ्रीडम हाउस रिपोर्ट है जिसमें ये बातें बता दी है। इसी के साथ में जहां से क्वेश्चन आप लोगों का पूछा गया है वो है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स। इससे क्वेश्चन आप लोगों का पूछा जा चुका है एग्जाम में। ये किसके द्वारा प्रस्तुत की जाती है, तो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। एग्जाम में क्वेश्चन जो आते हैं उठाकर देखना पीवाईक्यूज, पुराने क्वेश्चन पेपर, ये क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहां पर कौन कौन से इंडिकेटर यहां पर जिसके बेस पर इसको प्रस्तुत करते हैं। तो याद रखना वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जो है ये एक तरीके का इंडेक्स है जो कि प्रेस यानी कि जो मीडिया है वो कितनी फ्रीडम है उसके बारे में बताता है उसके, और ये रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर करके ऑर्गेनाइजेशन इसको प्रस्तुत करती है। इसमें ये देखते हैं कि क्या पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में देखा जाता है, लीगल कानून के हिसाब से, इकोनॉमी के हिसाब से कितनी आजादी है, सोसाइटल कल्चर कितनी आजादी है, और सेफ्टी के बारे में बात की जाती है। अक्सर आप लोगों ने एक चीज फील की होगी कि कोई भी आज के डेट में अगर किसी के खिलाफ जाकर कुछ लिखने की कोशिश करता है तो उनको जो है उसकी जो है कब्र में सुला दिया जाता है। तो यहां पर सेफ्टी भी इसीलिए इंक्लूड करके रखा गया है। तो ये चीज आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। हंड्रेड जो है वो हाईएस्ट पॉसिबिलिटी लेवल है जिसमें प्रेस फ्रीडम के बारे में, और जीरो जो है वो वर्स्ट कैटेगरी में आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। दो हज़ार दो से इसको पब्लिश करना स्टार्ट किया था, यानी कि दुनिया भर में अलग अलग इंडिकेटर है जिसमें प्रेस के बारे में हम लोग बात करते हैं। ऐसे ही यहां पर फ्रीडम हाउस रिपोर्ट है, ये यूएसए है जो कि दुनिया को बताता है। देखो <laughs> आप लोगों ने अक्सर सुना होगा आर्नोल्ड साहब जो है वो एक बात बोलते पाए जाते हैं कि इतनी मेहनत करो जिसकी कुछ हद नहीं है और फिर दूसरों को दिखाओ, यानी कि चिढ़ाओ, मतलब दूसरों को दिखाओ, शोकेस करो कि हमने ये मेहनत की है, उससे आप लोगों को मोटिवेशन मिलेगा। तो ये आर्नोल्ड साहब का दूसरों को दिखाने का तरीका था। ऐसा ही तरीका United State of America follow करता है। वहां पर मीडिया इतनी खतरनाक है कि सरकार के नाक में दम किए रखती है, तो इसलिए उन्होंने खुद ने दुनिया को बेसिकली मीडिया की फ्रीडम के बारे में ज्ञान देना स्टार्ट कर दिया। तो फ्रीडम जो हाउस रिपोर्ट है यहाँ पर, ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि वॉशिंगटन डीसी के अंदर देखने को मिलेगी। नाइनटीन फोर्टी वन में स्टेब्लिश किया गया था। ये पॉलिटिकल एक तरीके से एडवोकेसी के बारे में बात करती है, जो कि यहाँ पर इशू रहते हैं democracy, political freedom, human right, इनके बारे में बात करती है। और ये तो हमको ज्ञान दे रहे हैं वो एक अलग बात है, पर लेकिन इससे भी ज्यादा बड़ी बात क्या है कि हम लोगों को इनसे ज्ञान लेने से पहले ही हमारे देश के अंदर में हमारा प्यारा संविधान जो है वो यहां पर इसके बारे में आप लोगों को बताता हुआ नजर आता है। पार्ट थर्ड के अंदर में जब आप लोग जाओगे तो आप लोगों को फंडामेंटल राइट यानी कि मौलिक अधिकार देखने को मिलेंगे, आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35 तक का। दोस्तों ये जो मौलिक अधिकार है इसके अंदर में जो आर्टिकल 19 है, आर्टिकल 19 का फर्स्ट का ए, ये guarantee of the freedom of speech and expression के बारे में आप लोगों से बात करता है, ठीक है। इसी के साथ में हमारे देश में अब एक इंसान को आजादी है, अब इतनी तो आजादी नहीं है कहीं पर भी थूक दो और कहीं पर भी मूत दो, तो ये थोड़ी ना होगा। इसलिए यहां पर इतना भी कंट्रोल आप लोगों को करना पड़ेगा कि आपकी आजादी ठीक है पर लेकिन दूसरे की आजादी हनन ना हो। तो ये एक एब्सोल्यूट नहीं है। एब्सोल्यूट का मतलब कि आप लोगों के पास में फ्रीडम है, आप लोग कुछ भी चाहो। हमारे देश में मान लीजिए कोई किसी देश का लीडर घूमने आया, मान लीजिए कोई नेता घूमने आया, आप लोगों ने ऊपर से मतलब आप लोगों के मोहल्ले में से होकर गुजर रहे हैं, ऊपर ऊपर से वहां पर पानी फेंक दिया उसके ऊपर <laughs> ऐसे थोड़ी ना हुआ करता है, ठीक है। तो इतनी भी फ्रीडम नहीं है कि आप लोग यहाँ पर बेसिकली दूसरे देश के साथ में रिलेशन बर्बाद कर दो। तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन इसके ऊपर लगाई जाती है आर्टिकल 19 के दो के अंदर में। तो ये तीनों के तीनों पॉइंट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इनसे पास्ट में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो इसलिए कंफ्यूजन तो कम से कम नहीं होना चाहिए आप लोगों को। बाकी अगर रैंक भी आप लोगों को यहां पर देखनी है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स के बारे में, तो नॉर्वे टॉप पर देखने को मिलता है, इसी के साथ में आयरलैंड, इसी के साथ में डेनमार्क, और बॉटम से अगर आप लोग बात करोगे तो वियतनाम, चाइना और नॉर्थ कोरिया, ठीक है। नॉर्थ कोरिया सबसे नीचे आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा, ठीक है। इंडिया के जो पड़ोसी देश हैं, हमारे पड़ोसी देश यानी कि आप लोगों को देखने को मिलेगा श्रीलंका, वन थर्टी फिफ्थ आप लोगों को देखने को मिलेगा, वन फोर्टी सिक्स था यहां पर, उसमें आप लोगों को चेंज नजर आएगा। पाकिस्तान की रैंक 150 है। इसी के साथ में प्रॉब्लम, जहां पर प्रॉब्लम कंडीशन है, प्रॉब्लमेटिक कंडीशन देखने को मिलेगी तजाकिस्तान, इंडिया और तुर्की, यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। हमारी जो रैंक है आप लोग यहां पर देख सकते हैं किस तरीके से हमारी रैंक जो है वो चेंज होती नजर आई है। इंडिया आज की डेट में कहां पर खड़ा हुआ है, तो यहां से आप लोग यहां पर इसको अंदाजा लगा सकते हैं, ठीक है। कई सारे इंडिकेटर होते हैं जिसके बारे में मैंने बताया, पर ये आप लोग यहां पर जो ये बातें बताई हैं एटलीस्ट इनको आप लोग जरूर याद रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर हमारे देश के अंदर में एक गांव है गुजरात के अंदर में, ये गांव जो है इस गांव को बेस्ट टूरिज्म विलेज का दर्जा दिया गया है, किसके द्वारा? यूएनडब्ल्यूटीओ के द्वारा। तो ये भी एक काफी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से यहां पर पूछा जा सकता है। उस गांव के बारे में हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा अपने ट्विटर हैंडल पर कुछ पिक्चर भी शेयर की थी कि ये बेस्ट विलेज आप लोगों को यहां पर देखने को मिलता है। तो इस गांव का नाम क्या है? इस गांव का नाम है धोरदो। तो ये पर्टिकुलर नाम याद रखिएगा, ये कच्छ रीजन में आप लोगों को यहां पर नजर आएगा। तो बेस्ट टूरिज्म विलेज का दर्जा इसको दिया गया है। आप में से कौन-कौन यहां पर घूमना चाहता है, जाना चाहता है, बताइए जरा। ये किसके द्वारा दिया जाता है दर्जा? United Nation World Tourism Organisation इसका दर्जा देती है, जिसको आप लोग यूएनडब्ल्यूटीओ बोलते हो। ये यूएन की एक एजेंसी है जो कि यहां पर एक इस तरीके से काम करती है कि कैसे नॉलेज और टूरिज्म को प्रमोट करना है, क्योंकि बहुत सारे देश ऐसे हैं दोस्तों जहां पर आज की डेट में टूरिज्म की वजह से ही उनका दाना पानी चल रहा है, वरना वो जो है वो भूखे मर जाए। तो इसलिए टूरिज्म भी जरूरी है। और टूरिज्म से फायदा क्या होता है, जब एक इंसान दूसरे देश में कहीं जाता है वहां की कल्चर अंडरस्टैंड करता है और फिर कहीं ना कहीं अपने आप भी उसमें समाहित करता है, कई सारी अच्छी चीजें सीखने को मिलती है। हालांकि कहीं गलत कुछ काम हो रहा है तो गलत भी चीजें देखने को मिलती हैं, पर लेकिन ये बात आप लोग जरूर ध्यान रखना कि कहीं ना कहीं एक इंटीग्रेशन होता है लोगों का एक दूसरे के साथ में। जो मैड्रिड स्पेन के अंदर में इसका हेडक्वार्टर है, टोटल मिलाकर इसके मेंबर जो है 156 कंट्री है, 6 टेरिटरीज और 500 से ज्यादा एफिलिएटेड मेंबर आप लोगों को नजर आएंगे। और इसमें हम भी इसके मेंबर हैं, इसीलिए हमारे देश का जो पर्टिकुलर ये गांव है डोरडो गुजरात के अंदर में, कच्छ रीजन के अंदर में, इसको बेस्ट विलेज टूरिज्म का दर्जा यहां पर दिया गया है। बेस्ट टूरिज्म विलेज जो इनिशिएटिव है ये कोई बहुत पुराना नहीं है, ये अभी नया ताजा ताजा स्टार्ट किया गया था 2021 के अंदर में, ठीक है। और मुझे ये लगता है कोविड नाइनटीन की वजह से जो है चीजें रुक गई थी टूरिज्म की बहुत सारी, तो हो सकता है कि उसको प्रमोट करने के लिए इसको स्टार्ट किया हो। और खासकर गांव वाले एरिया में अक्सर लोग जो है जो सिटीज में रहते हैं, मान लीजिए जैसे जी मैं एक गांव से निकल कर आता हूं, ठीक है, तो मुझे गांव में रहना पसंद है, पर लेकिन कोई मुझे बोलने लगे कि गांव में जाओ तुम टूरिस्ट बनकर कि गांव देखो कैसा लगता है, तो मुझे थोड़ी ना उसको देखने में कोई इंटरेस्ट आएगा। मैं तो वहीं से निकल कर आया और मुझे पता है गांव में क्या होता है, मैं वहां पे रहता हूँ, मुझे अच्छा लगता है। शहर के कंपेयर में कोई मुझे बोले गाँव में जाकर रह ले, मैं आराम से रह लूंगा अगर वहां पे सारी चीजें अच्छे से मिल जाए, इंटरनेट वगैरह सब चीजें, जो मेरा काम ना रुके वहां पर। पर लेकिन एक बच्चा ऐसा है जो बचपन से ही सिटीज में पैदा हुआ है, वो कभी गाँव में गया नहीं है, वो उसको गांव अगर आप लोग दिखाओगे उसके लिए सरप्राइज होगा। ऐसे भी लोग हैं, मैंने ऐसे भी देखे हैं जैसे कि सिटीज में है, गांव में गेहूं काटना, एक तरीके से ना खेतों में काम करना, उनको जाना बड़ा पसंद आता है जब पहली बार जाते हैं, ठीक है, तो वो वाली फीलिंग आती है। दो चार बार जाकर देखो, उसके बाद में पता चलेगा फिर कहेंगे हमको नहीं रुकना, ठीक है, क्योंकि खेतों में काम करना बहुत ही हिम्मत और मेहनत का काम है। तो सैल्यूट है हमारे देश के किसानों को। चार दिन कर कर भाग जाएगा इंसान, रेगुलर करने वाली बात होती है। हाँ, घूमने के लिए जाएं तो उनके लिए एक तरीका एडवेंचर बन जाता है खेतों में काम करना, ये आप लोग बोल सकते हो, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है और हमारे देश को मिला है तो इसके लिए सैल्यूट है, ये भी आप लोग यहां पर देख सकते हैं। ये जो पर्टिकुलर न्यूज है ये आप लोगों से दो क्वेश्चन बना सकती है। एक तो पर्टिकुलर मैथमेटिशियन के बारे में पूछा जा सकता है, एक अवार्ड के बारे में, और एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी यानी कि पर्सन इन न्यूज के बारे में भी यहां से पूछा जा सकता है। तो दोनों को अच्छे से कवर करेंगे और आप लोगों के माइंड में इसको लेकर कोई डाउट भी फिर नहीं रहेगा। एक अवार्ड है हमारे देश के अंदर में, मुझे बड़ा प्यारा अवार्ड लगता है। क्यों? क्योंकि यंग जनरेशन को सपोर्ट करने के लिए ये अवार्ड यहां पर दिया जाता है। इस अवार्ड को लेने के लिए आप लोगों की एज जो है वो बत्तीस साल होनी चाहिए। जैसे नहीं UPSC का <laughs> एग्जाम देने के लिए जनरल एज है जो बत्तीस साल है, उसके बाद में UPSC का एग्जाम आप लोग नहीं दे सकते जनरल कैटेगरी में। ऐसे ही यहां पर भी आप लोगों को बत्तीस साल के अंदर होना चाहिए, यानी कि यंग जनरेशन को ये अवार्ड दिया जाता है और इसका नाम है सस्त्रा रामानुजम प्राइज। ये जो S A S T R A, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है यहां पर बेसिकली आप लोगों को पूरा जो इसका एक्सप्लेनेशन देखने को मिलेगा, ये है बेसिकली यहां पर Shanmugha art science technology research academy, ये इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। इसमें दस हजार डॉलर यहां पर दिए जाते हैं, ठीक है। दस हजार डॉलर को आप लोग अगर रुपए में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो मोटे मोटे तौर पर लगभग अस्सी से मल्टीप्लाई कर लेना, एक आइडिया लग जाएगा। और बताना कमेंट बॉक्स में कि कितने रुपए हो गए।
अभी ये जो अवार्ड यहां पर मिला है ये किसको मिला है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से यहां पर पूछा जा सकता है। तो यहां पर इनका नाम आप लोगों को याद रखना है और इनके बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन भी मैं आप लोगों को बताता हूं। इस इंसान का नाम है रुई सियांग जांग, ठीक है। तो आर जेड के नाम से आप लोग यहां पर याद रखें ना, रुई सियांग जांग। अब इंपॉर्टेंट बात क्या है इस इंसान के बारे में, हमारे देश के अंदर में जो ये अवार्ड है अभी 2023 का, ये सस्त्रा रामानुजम प्राइज जो है वो यहां पर इनको दिया गया है 2023 का। पर लेकिन ये अवार्ड ही बस इनको नहीं मिला है, ये जो पर्टिकुलर इंसान है एक प्रोफेसर है यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के अंदर में, जो कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के अंदर में है। और इससे पहले इन इंसान को जो है ऑलरेडी यहां पर और भी कई सारे अवार्ड मिल चुके हैं। वो इंसान जो है ऐसे नहीं कि पहली बार कोई अवार्ड मिला है, तो इंटरनेशनल मैथमेटिकल ओलंपियाड इनके द्वारा 2008 में बेसिकली यहां पर जीता गया। ये रिपब्लिक ऑफ चाइना से आते हैं, पर लेकिन इन्होंने काम करना काम करना स्टार्ट किया यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के अंदर में। और ये आज की डेट में नंबर थ्योरी, ज्योमेट्री, इसी के साथ में यहां पर और भी कई सारे जो मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट हैं उनके ऊपर काम करते हुए नजर आते हैं। तो इसलिए यहां पर इनके ये बेसिकली यहां पर ये अवार्ड जीत पाए, ठीक है। तो ये कहां से आते हैं, ये चाइना से आते हैं, पर लेकिन स्टार्टिंग से ही अपना पढ़ाई वढ़ाई को लेकर ये यूएसए चले गए, ठीक है। तो ये आप लोग यहां पर देख सकते हैं। ये जो पर्टिकुलर अवार्ड है ये 2005 में स्टार्ट किया गया। इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में अब अवार्ड के बारे में जानते हैं। अवार्ड दिए जाते हैं यहां पर ये पर्टिकुलर सस्त्रा यूनिवर्सिटी के द्वारा, जो आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा तमिलनाडु के अंदर में कुंभकोणम, जो यहां पर वहां पर ये नजर आएगा। ये बर्थडे सेलिब्रेट किया जाता है श्रीनिवास रामानुजन जी का, तो उसके चलते 22 दिसंबर को ये अवार्ड कंफर्म किया जाता है, ठीक है। एनुअली अवार्ड देखने को मिलता है, 32 साल के नीचे जो है यंग जनरेशन उसको दिया जाता है, ठीक है। और इसी के साथ में यहाँ पर ये काफी रेप्यूटेड जो आप लोगों को यहाँ पर एक तरीके से अवार्ड देखने को मिलेगा। ये रिकॉग्नाइज किया जाता है किसी इंसान को अगर यहाँ पर ये अवार्ड मिलता है तो कहीं ना कहीं कि हाँ उसने कुछ अच्छा किया है काम, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बने तो याद रखना, डायरेक्ट आप लोगों से कई बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। बेसिक है अवार्ड और इंपॉर्टेंट पर्सन भी। आगे यहां पर बात करते हैं पॉलिटी के बारे में, तो कई सारी काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है जिसको एक एक कर कर हम लोग यहां पर देखने वाले हैं। दोस्तों यहां पर जो ये इंपॉर्टेंट न्यूज है इसमें बेसिकली बात की जा रही है मनी बिल के बारे में। आप लोगों को पता है हमारे देश के अंदर में मनी बिल जो है वो संविधान के अंदर में प्रॉपर उसके लिए प्रोविजन है। इसको मैं थोड़ा सा आप लोगों को अच्छे से समझाता हूं ताकि आप लोगों के माइंड में इसको लेकर क्लैरिटी आए। हमारे देश के अंदर में अगर कोई भी बिल प्रेजेंट किया जाता है तो उसका एक प्रोसीजर, उसकी एक प्रक्रिया आप लोगों को देखने को मिलेगी। वो जो बिल है पहले यहां पर लोकसभा या फिर राज्यसभा में लाया जाता है। अगर लोकसभा में लाया जाता है तो राज्यसभा में जाएगा और अगर राज्यसभा में लाया जाता है तो लोकसभा में जाएगा। जब दोनों जगह पास हो जाता है तो फिर उसके ऊपर प्रेसिडेंट के साइन होते हैं। प्रेसिडेंट के साइन होने के बाद में फिर हमारे देश की जो जुडिशरी है वो उसको रिव्यू करती है कि क्या ये संविधान के हिसाब से चीजें चल रही हैं सारी, और उसके बाद में फिर यहां पर ये जाकर बिल जो है वो बेसिकली एक्ट बनकर पब्लिश हो जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, कुछ एरिया ऐसे हैं जहां पर आप लोगों को लोकसभा की पावर ज्यादा देखने को मिलेगी और कुछ एरिया ऐसे हैं जहां पर राज्यसभा की बात ज्यादा देखने को मिलेगी। अभी हम लोग यहां पर बात करेंगे मनी बिल के बारे में।
मनी बिल एक ऐसा बिल है जिसमें लोकसभा की ज्यादा पावर देखने को मिलती है। मतलब यह है कि अगर कोई भी बिल को मनी बिल बोल दिया जाए कि ये बिल जो है वो मनी बिल है, तो ये समझो कि उसको आसान इतना हो जाता है पास करना जिसकी कुछ हद नहीं है। राज्यसभा मैक्सिमम से मैक्सिमम चौदह दिन तक उसको रोक सकती है, इससे फालतू और कुछ नहीं कर सकती है। मतलब कहने का यह है कि राज्यसभा को बाईपास करने का एक आसान तरीका है, किसी बिल को अगर हम लोग मनी बिल डिक्लेयर कर देते हैं, पर लेकिन अगर ये मनी बिल है या फिर नहीं है, ये कौन डिसाइड करेगा? ये यहां पर पावर है सीधी सीधी लोकसभा के स्पीकर के हाथ में, यानी कि लोकसभा का स्पीकर डिसाइड करेगा ये बिल मनी बिल है या फिर नहीं। कौन से आर्टिकल में देखने को मिलता है मनी बिल, और अभी क्यों ये मैं आप लोगों से डिस्कस कर रहा हूं? ये मैं आप लोगों से इसलिए डिस्कस कर रहा हूं कि रिसेंटली अभी मनी बिल को लेकर बात चल रही थी, जब आधार बिल हमारे देश में प्रेजेंट किया गया तो यहां पर यह बोला गया था कि आधार बिल को मनी बिल बनाकर सरकार पास कराकर निकाल के ले गई, क्योंकि राज्यसभा में उस टाइम पर उनके पास में मेजोरिटी नहीं थी, तो उन्होंने आधार कार्ड को जो है, जो आधार कार्ड वाला जो बिल लेकर आए थे उसको मनी बिल बनाकर इन्होंने पास कर दिया। मुद्दा यहां पर यह निकल कर आता है कि आप लोगों ने इसको मनी बिल बनाकर क्यों पास किया, तो इसके लिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर में पिटीशन गई कि ये मनी बिल होना ही नहीं चाहिए था, इसके अंदर तो और भी बहुत सारी चीजें देखने को मिलती हैं। तो इसके चलते यहां पर सारी चीजें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ने सुनी और फोर is to one majority से सुप्रीम कोर्ट ने जो है यहां पर इसके बारे में बातें की कि ये मनी बिल ही है, इसको मनी बिल ही रखना है यहां पर, ठीक है। तो ये बात आप लोग यहां पर याद रखिएगा। तो इसके चलते अभी यहां पर जो मुद्दा निकल कर आता है कि किसी भी बिल को अगर मनी बिल है तो सुप्रीम कोर्ट में यहां पर बेसिकली केस पहुंच गया। तो यहां पर याद रखना, ऐसा भी नहीं है कि आप लोग जो है मनी बिल को अपने हिसाब से मनी बिल बोल दोगे और उसका जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा। जुडिशियल रिव्यू हो जाएगा अगर आप लोग बिना सर पैर वाले किसी भी बिल को मनी बिल बोलकर और राज्यसभा को बाईपास करने की कोशिश करोगे, क्योंकि राज्यसभा एक ऐसा हाउस है, अगर उसको बाईपास कर दिया तो कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हो कि यहां पर पार्लियामेंट की जो गरिमा है, जो एक डेमोक्रेटिक सिस्टम है, वो नहीं होता हुआ नजर आएगा और वो खत्म होता हुआ नजर आएगा। तो मनी बिल इसलिए यहां पर पावर दे रखी है एक सौ दस आर्टिकल में सरकार को, ताकि कोई भी मनी से रिलेटेड मैटर हो उसमें ज्यादा दिक्कत नहीं देखने को मिले, आसानी से काम हो जाए। तो इसमें यहां पर प्रेसिडेंट की पहले से ही परमिशन ली जाती है, तो इसलिए प्रेसिडेंट भी इसमें इंटरफियर नहीं करते हैं। तो अभी यहां पर इसी को लेकर यह मुद्दा आप लोगों को देखने को मिला था। तीन चार पॉइंट इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन की फॉर्म में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं कि मनी बिल ओनली लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जाएगा। पॉइंट नंबर वन, क्यों? क्योंकि वो जनता का हाउस है, जनता के द्वारा चुनी गई नुमाइंदे वहां पर पहुंचते हैं, राज्यसभा में ऐसा नहीं होता है। इसी के साथ में यहां पर प्रेसिडेंट से पहले रिकमेंडेशन ले ली जाती है। नॉर्मली प्राइवेट मेंबर बिल के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, इसमें प्राइवेट मेंबर बिल नहीं लगेगा, यानी कि ये मिनिस्टर के द्वारा ही प्रस्तुत किया जाएगा, ये एक गवर्नमेंट या फिर पब्लिक बिल ही आप लोगों को देखने को मिलेगा।
स्पीकर फाइनल अथॉरिटी हो गई और लोकसभा जो है उसके पास में ज्यादा पावर है एज कंपेयर टू राज्यसभा। ये आप लोग यहां पर याद रखिएगा इस पर्टिकुलर मुद्दे के ऊपर में, और आर्टिकल 110 आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और मनी बिल के ऊपर में यहां पर आप लोग समझ सकते हैं, जब ऑलरेडी लोकसभा के हाथ में पावर ही हो गई है तो ज्वाइंट सिटिंग की कोई रिक्वायरमेंट यहां पर होती नहीं है। ज्वाइंट सिटिंग किस आर्टिकल में होता है ये आप लोग बता सकते हैं। तो बेसिक और इंपॉर्टेंट डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से यहां से बनते हैं, ठीक है। ये जो पर्टिकुलर न्यूज है इसके ऊपर स्टार लगा लेना यार, क्योंकि ये ऐसी न्यूज है जिसके बारे में 100% मैं आप लोगों से बोल सकता हूं कि क्वेश्चन बन सकते हैं, जिस तरीके से ये न्यूज देखने को मिली, क्योंकि बात की जा रही थी कैश फॉर क्वेरी के बारे में। मतलब क्या है मैं आप लोगों को बताऊंगा, और एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी भी याद रखना, जो कि यहां पर तृणमूल कांग्रेस की एमपी यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जिनका नाम महुआ मोइत्रा, इनके ऊपर आरोप लगाए गए कि इन्होंने पार्लियामेंट के अंदर में क्वेश्चन पूछे पैसे लेकर लोगों से, ताकि यहां पर बेसिकली सरकार को कटघरे में खड़ा किया जा सके। यानी कि क्वेश्चन पूछने के पैसे लिए कि हाँ आप बताओ मुझे क्या क्वेश्चन पूछने चाहिए। तो इसके चलते ये जो पर्टिकुलर मैटर है ये एथिकल पैनल के पास में या फिर बोल सकते हैं एथिक्स कमेटी के पास में यहां पर पहुंच गया, जिसकी वजह से काफी ज्यादा न्यूज में आ गया, ठीक है। अब मैं आप लोगों को यहां पर डिस्कस करूंगा, एक तो एथिक्स कमेटी जो हमारी है बेसिकली लोकसभा के अंदर में, उसके बारे में डिस्कस करूंगा, और एथिक्स कमेटी आप लोगों को राज्यसभा के अंदर भी देखने को मिलती है, उसके बारे में भी डिस्कस करूंगा, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो कहीं से भी पूछा जा सकता है। यहां तो बात लोकसभा की की जा रही है, पर कल को क्वेश्चन अगर बेसिकली आप लोगों से पूछ ले राज्यसभा के बारे में तो कोई बड़ी बात यहां पर नहीं होगी, ठीक है। एथिक्स कमेटी जो है पार्लियामेंट के अंदर में ये देखती है कि हर एक जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि जो सांसद हैं वो अपने दायरे में रहकर काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर ये आप लोग याद रखना। पहले मैं आप लोगों से बात करूं एथिक्स कमेटी राज्यसभा के बारे में। राज्यसभा के बारे में क्यों? क्योंकि राज्यसभा वाली जो एथिक्स कमेटी है वो आप लोगों को थोड़ी पुरानी देखने को मिलेगी। तो एथिक्स कमेटी जो राज्यसभा में पहले आ गई थी एज कंपेयर टू लोकसभा, तो 1997 में राज्यसभा के अंदर में एथिक्स कमेटी आ गई थी। इसके अंदर में टोटल मिलाकर आप लोगों को 10 मेंबर देखने को मिलते हैं, और ये 10 के 10 मेंबर जो हैं वो नॉमिनेट किए जाते हैं किसके द्वारा? राज्यसभा के जो चेयरमैन साहब हैं उनके द्वारा ये नॉमिनेटेड मेंबर आप लोगों को यहां पर देखने को मिलते हैं। तो क्वेश्चन कई बार आप लोगों से पूछ लिया जाता है कि किस तरीके से क्या क्या है। तो यहां पर इनका जो टाइम ड्यूरेशन है वो आप लोगों को एक साल देखने को मिलेगा, एक साल से ज्यादा नहीं है, ठीक है। इसी पैटर्न में अगर मैं आप लोगों से बात करूं एथिक्स कमेटी और लोकसभा के बारे में, तो ये यहां से तीन साल बाद में आई, यानी कि यहां पर उन्नीस सौ सत्तानवे में आ गई थी, पर लेकिन यहां पर दो हज़ार में आई। इसके अंदर में आप लोगों को दस मेंबर देखने को मिलते हैं, तो लोकसभा वाली में आप लोगों को पंद्रह मेंबर देखने को मिलते हैं। यानी कि लोकसभा वाली जो कमेटी है वो ज्यादा बड़ी है, क्योंकि लोकसभा में ज्यादा मेंबर होते हैं। यहां पर ये जो मेंबर हैं ये भी नॉमिनेट ही किए जाते हैं। किसके द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं? तो लोकसभा के स्पीकर के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं। यानी कि यहां पर राज्यसभा के चेयरमैन नॉमिनेट करते हैं, यहां पर लोकसभा के स्पीकर जो हैं वो नॉमिनेट करते हुए आप लोगों को नजर आएंगे। तो दोनों में कोई डिफरेंस आप लोगों को नहीं होना चाहिए यहां पर। इस तरीके से पैरेलल में मैंने आप लोगों को यहां पर बता दिया।
अब एक इंपॉर्टेंट मुद्दा यहां पर याद रखना, ये काम क्या करते हैं, ये देखते हैं कि मोरल और एथिकल जो भी यहां पर कंडक्ट है उसको यहां पर चेक करते हैं कि चीजें ठीक की जा रही है नहीं की जा रही है। और इनका बेसिक काम यही होता है कि सम, जो हमारा पार्लियामेंट है, आप लोगों को पता है आज की डेट में लाइव प्रोसीडिंग चलती है, तो वहां पर कोई भी गलत तरीके से हरकतें करता हुआ नजर न आए इंसान, तो उसके चलते यहां पर ये देखने को मिलता है। तो इनके खिलाफ यहां पर ये बेसिकली हत्या चढ़ गई पर्टिकुलर इस कमेटी के, तो इसके चलते यहां पर ये चीजें आप लोगों को देखने को मिल रही है, ठीक है। तो बेसिक है, इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। कंफ्यूजन इसको लेकर आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए, क्योंकि कई बार क्वेश्चन खासकर मेंबर से रिलेटेड पूछ ले जाते हैं। दोनों का टाइम ड्यूरेशन एक साल है, एक साल से ज्यादा आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा। तो यहां पर जिसके खिलाफ यहां पर देखने को मिला वो तृणमूल कांग्रेस की मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि सांसद है। तो यहां पर इसीलिए मैंने बोला था कि इसके ऊपर स्टार लगा लेना, क्वेश्चन बनने के चांसेस आप लोगों को डायरेक्ट देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप लोगों को यहां पर बन सकता है डायरेक्टली। यहां पर बात की जा रही है इंटेलिजेंस ब्यूरो के बारे में, जिसको शॉर्ट फॉर्म में आप लोग आईबी बोलते हो। आप लोगों को यह पता है कि हमारे देश के अंदर में जो ये ब्यूरो है ये क्यों बनाई गई, क्योंकि आप लोगों को पता है हर एक देश के पास में उसकी खुद की एक ऐसी एजेंसी देखने को मिलती है ताकि कल को चलकर कोई दिक्कत देखने को मिले तो यहां पर सोल्यूशन निकाला जा सके। कहीं ना कहीं कोई कल को अटैक होता है, कोई और दिक्कत होती है, तो उसके लिए हमारा देश जो है वो तैयार रह सके। इसलिए आप लोगों को इंटेलिजेंस ब्यूरो यहां पर देखने को मिलती है। अभी इंटेलिजेंस ब्यूरो के बारे में कुछ बेसिक बातें मैं आप लोगों को बताता हूं। हमारा देश जो है उसमें अगर आप लोग नीचे वाले पोर्शन के बारे में बात करेंगे तो लगभग साढ़े सात हजार किलोमीटर की कोस्टल बाउंड्री देखने को मिलती है। और ऊपर वाले पोर्शन के बारे में अगर आप लोग बात करेंगे तो आप लोग को लगभग पंद्रह हजार आप लोग मोटे मोटे तौर पर याद रख सकते हैं कि पंद्रह हजार किलोमीटर की ऊपर वाली बाउंड्री आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इसके चलते हमारे देश कई सारे देश के साथ में बॉर्डर टच करता है और नॉर्थ ईस्ट वाले एरिया में तो आप लोगों को पता है काफी ज्यादा दिक्कत देखने को मिलती है। तो इसके लिए एक कमेटी बनाई गई थी, ये चिपक गया, इसको छुटाओ। <laughs> ये है बेसिकली हेमंत सिंह जी, ठीक है। तो हेमंत सिंह जी कमेटी है, ये चिपक गया, इसको छुटाते हैं, ठीक है। तो हेमंत सिंह जी कमेटी यहां पर बनाई गई थी। ये जो जो यहां पर बेसिकली हिम्मत, बेसिकली ठीक है, हिम्मत है, हेमंत नहीं हिम्मत, ठीक है। तो हिम्मत एक तरीके से हिम्मत की बात है कि आईबी की बनाने के लिए कमेटी बनाई गई, ठीक है। तो यहां पर हिम्मत सिंह जी कमेटी यहां पर बनाई गई। उस टाइम पर इस कमेटी का नाम जो है वो कुछ और था, इसको बोला जाता था यहां पर north and the north east border committee, यानी कि एक तरीके से नॉर्थ ईस्ट में जो दिक्कतें देखने को मिलती हैं उसको ध्यान में रखते हुए एक कमेटी बनाई गई थी। और उसने बोला कि कोई ना कोई इंटेलिजेंस ब्यूरो टाइप की कोई बॉडी होनी चाहिए जिसमें हम लोग चीजों को एटलीस्ट पहले से ध्यान रख सकें, अपने देश की सिक्योरिटी को ठीक रख सकें हम लोग यहाँ पर। तो 1951 में यहां पर इसके लिए रिकमेंडेशन दी गई थी। तो ये जो पर्टिकुलर बॉडी है आईबी, जो कि आज की डेट में कंट्रोल की जाती है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के द्वारा, और इसके लिए डायरेक्टरेट ऑफ इंटेलिजेंस ब्यूरो आप लोगों को देखने को मिलते हैं जो कि आईबी को हेड करते हैं। और ये जो है एक तरीके से ये यहां पर हमारे देश के अंदर में इनको अपॉइंट किया जाता है कैबिनेट के द्वारा, ठीक है।
बेसिकली अपॉइंटमेंट किया था यहाँ पर सिस्टमेटिक वे में, क्योंकि हमारे देश के अंदर में आज के डेट में इतने सारे लोग, इतने सारे रीजन, ऐसी ऐसी चीजें हैं, तो उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने की बात की जाती है। अभी न्यूज में क्यों आ गया ये? ये न्यूज में इसलिए आ गया क्योंकि इंटेलिजेंस ब्यूरो को एग्जेम्प्ट कर दिया गया है दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा रिग्रेस आरटीआई से। आरटीआई मतलब राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट। हर एक इंसान चाहता है कि सारी इंफॉर्मेशन उसके पास में होनी चाहिए, पर लेकिन अगर आईबी की इंफॉर्मेशन भी उस इंसान को दे दी फिर आईबी किस काम की आईबी रह गई, ये सबको पता चल जाएगा। तो ये हमारे देश की सिक्योरिटी के लिए बेसिकली काम करने वाली एक अथॉरिटी है, एक ऑर्गेनाइजेशन है। तो इसको यहां पर इंडिपेंडेंट होना चाहिए आरटीआई से, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट से। राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट हमारे देश में कब लेकर आया गया था? याद रखना 2005 में राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट हमारे देश में लेकर आया गया था। और एक आर्टिकल जरूर आप लोग याद रख लेना जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। आप लोगों के पास में फंडामेंटल राइट है कि आप लोगों को राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के थ्रू कि आप लोगों को इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए। तो ये जो आरटीआई के थ्रू जो आप लोगों को यहां पर इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए, तो वो कौन से आर्टिकल के तहत आप लोग यहां पर बोल सकते हैं, मतलब, मतलब कौन सा आर्टिकल यहां पर आप लोगों को अधिकार देता है कि आप लोगों के पास में इंफॉर्मेशन पहुंचनी चाहिए, ये आप लोगों को बताना है। तो देखता हूं आप लोगों में से कौन कौन इसका आंसर देता है, क्योंकि एक ऐसे क्वेश्चन है जो दोस्तों आप लोगों से डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। क्योंकि जब जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो हम लोग कंफ्यूज आ जाते हैं कि यार ऐसा भी कुछ होता होगा क्या, ठीक है। तो एक तरीके का राइट जो है ये आप लोगों के पास में होना चाहिए, और इसके लिए एक पर्टिकुलर केस भी आप लोगों से पूछे गए हैं कई सारे एग्जाम के अंदर में। याद रखना यहाँ पर Kual versus Jaipur municipal corporation का केस है, ठीक है। यह है के, इसको बोलते हैं के यू एल, बेसिकली कुआल नहीं कुलवाल बोलेंगे बेसिकली, के यू एल कुल, कुलवाल, ठीक है। तो Kulwal versus Jaipur municipal corporation का केस आप लोगों को देखने को मिलता है। ये केस आप लोग याद रख लेना कुलवाल वाला, क्योंकि यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है कि किस पर्टिकुलर केस के थ्रू ये बोला गया था, ये एक्सप्रेस किया गया था कि लोगों को उनका जो बेसिकली अधिकार मिलना चाहिए जानने का। तो राइट टू फ्रीडम एक फंडामेंटल राइट है, आप लोगों को पता है किस आर्टिकल के अंदर में। तो ये पार्ट थर्ड में फंडामेंटल राइट जो है हमारे आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक, उसके अंदर में एक आर्टिकल है 19। तो यहां पर आर्टिकल 19 के अंदर में फंडामेंटल राइट है कि लोगों को अधिकार मिलना चाहिए freedom of speech and expression का, ये बात आप लोग यहां पर याद रखिएगा, ठीक है। तो इसके तहत यहां पर सारी चीजें जानने की कोशिश की जाती है लोगों के द्वारा, पर लेकिन आईबी को अलग रख दिया हाईकोर्ट ने, बोला कि ये बिल्कुल गलत बात है, इससे हमारे देश की सिक्योरिटी जो है वो खतरे में पड़ सकती है, ठीक है। तो बेसिक और इंपॉर्टेंट ये सारी बातें जो है आप लोगों से क्वेश्चन में पूछी जाती है कई बार, तो हल्का सा आइडिया रखोगे तो कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट न्यूज यहां पर निकल कर आ रही है, ये निकल कर आ रही है इंटरनेशनल पार्लियामेंट्री यूनियन। आप लोगों को पता है हमारे देश के अंदर में जी ट्वेंटी की मीटिंग देखने को मिली, तो यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं पी ट्वेंटी के बारे में। तो यहां पर यानी कि पार्लियामेंट्री यूनियन जो कि ट्वेंटी कंट्री हैं उनके प्रेसिडेंट के साथ में हमारे देश के जो वाइस प्रेसिडेंट है जगदीश, जो, जो वाइस प्रेसिडेंट है यहाँ पर जगदीप धनखड़ साहब, इनके द्वारा यहाँ पर इंटरेक्शन किया। तो उसकी वजह से यहाँ पर इंटर जो पार्लियामेंट्री यूनियन है वो यहाँ पर न्यूज में आ गई।
तो इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन, दो शब्द आप लोग यहां पर याद रखिएगा, एक को बोलते हैं इंट्रा, ठीक है, तो यहां पर I N T R A, तो यहां पर जो इंट्रा होता है इसका मतलब होता है कि आपस में ही, जैसे उसी देश के अंदर में, जैसे एक कॉलेज के अंदर में आप लोग गेम कराओ तो इंट्रा गेम हो गए वे, ठीक है। तो इसी के साथ में जब इंटर की बात आती है तो एक से लेकर दूसरे कॉलेज के अंदर में, एक देश से लेकर दूसरे देश के अंदर में, तो उसको इंटर बोल देते हैं। तो यहां पर इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन ये एक तरीके की पार्लियामेंट्री यूनियन है जिसका ऑब्जेक्टिव है कि कैसे डेमोक्रेटिक गवर्नेंस, अकाउंटेबिलिटी और कोऑपरेशन को प्रमोट करना है, क्योंकि डेमोक्रेसी जितने ग्राउंड लेवल पर रहेगी उतना अच्छा है, पर लेकिन प्रेजेंट टाइम पर डेमोक्रेसी जो है वो कहीं ना कहीं सप्रेस होती नजर आ रही है कई जगह। जैसे हमारे पड़ोसी देश में म्यांमार में आप लोगों ने इसका इंसिडेंट देखा, हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान में देखने को मिलता है, चाइना में तो डेमोक्रेसी के नाम पर कलंक या फिर क्वेश्चन मार्क आप लोग लगा सकते हैं। अफगानिस्तान के अंदर में डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट थी, उसको उखाड़ कर फेंक दिया, वहां पर चीजें आप लोग देखते हैं। तो कई जगह डेमोक्रेसी जो है वो सप्रेस होती है आज की डेट में नजर आती है, इसलिए उसको प्रमोट करने के लिए 1889 में इंटर पार्लियामेंट्री कांग्रेस का गठन किया गया। ये बेसिकली इसलिए बनाई गई ताकि आगे चलकर हम लोग इसको सपोर्ट कर सकें, ठीक है। तो यहां पर जो फाउंडर हैं ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये जो नाम यहां पर लिखे हुए हैं ये फ्रांस भाषा में है, तो यहां पर ये बेसिकली फेडरिक पैसी, इसी के साथ में यहां पर विलियम जिनका नाम है यहां पर रंडल, विलियम रंडल क्रेमर, ठीक है। तो ये यूनाइटेड किंगडम के हैं, इनके द्वारा ये मुहिम स्टार्ट की गई थी। आज की डेट में अगर आप लोग बात करते हैं यहां पर एज पर 2000, जैसे कि यहां पर बात करेंगे 2022 के हिसाब से, तो इसमें यहां पर जो प्रेजेंट का जो डेटा है यहां पर 179 के करीब मेंबर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, पर लेकिन और कुछ याद रखो या ना रखो इसके बारे में आप लोगों को यह जरूर याद रखना है कि टोटल आज की डेट में यहां पर जो इसके अंदर मेंबर 179, पर लेकिन इसके बारे में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है इसका स्लोगन, ये आप लोगों को याद जरूर रखना है। क्योंकि एक बात आप लोगों को याद होगी, डेमोक्रेसी की डेफिनेशन भी क्या है कि डेमोक्रेसी की जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन। तो यहां पर फॉर डेमोक्रेसी फॉर एवरीवन ये इसका स्लोगन देखने को मिलेगा। और 179 मेंबर है और आज की डेट में भी यहां पर 179 ही मेंबर आप लोगों को देखने को मिलेंगे, चाहे आप लोग 22 की बात कर ले, चाहे 23 की, चाहे 24 की, तो अभी मेंबर आप लोगों को यहां पर यही देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखना। बाकी कुछ आप लोगों को 14 एसोसिएटेड मेंबर भी आप लोगों को यहां पर नजर आएंगे, तो ये इसके बारे में याद रखना। काफी पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है, आप लोग यहां से समझ सकते हैं कि बहुत पहले से डेमोक्रेसी को प्रमोट करते हुए ये नजर आ रहे हैं यहां पर, ठीक है। यहां पर हम लोग बात करेंगे गवर्नेंस के बारे में और कई सारी इंपॉर्टेंट न्यूज जो है वो यहां पर हम लोग कवर करेंगे। दोस्तों ये जो पर्टिकुलर न्यूज है इसके ऊपर आप लोग स्टार लगा लेना, क्योंकि यहां पर क्वेश्चन आप लोगों के डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं। एक तो बाघा ट्राइब के बारे में आप लोगों से बात करूंगा और दूसरा पर्टिकुलरली वनरेबल जो ट्राइबल ग्रुप है उसके बारे में भी मैं आप लोगों से बात करूंगा, क्योंकि याद होगा रिसेंटली अभी यहां पर इनके लिए कई सारी स्कीम भी जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा यहां पर लॉन्च की गई है। तो पर्टिकुलरली जो वनरेबल है इनको हम लोग पीवीटीजीज, ठीक है, तो पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप के नाम से आप लोग यहां पर जानते हैं, पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप, ठीक है। तो ये कई बार आप लोगों से पूछा जाता है इसके बारे में, तो मैं आप लोगों को यहां पर पहले बताता हूं कि आखिर न्यूज में क्यों है, फिर हम लोग इसके बारे में अच्छे से समझेंगे। सबसे पहले तो आप लोग यहां पर एक बात याद रखिएगा कि ट्राइबल ग्रुप के अंदर ही ट्राइबल ग्रुप है। जैसे नहीं कहते कि ओबीसी के अंदर में सब ओबीसी बना दो जिसको रिजर्वेशन की जरूरत है, तो ये ज्यादा प्रॉब्लम में रहते हैं बेसिकली, ऐसा बोल सकते हो। इनके पास में बहुत बहुत ही ज्यादा कमी है रिसोर्सेज की, ऐसा बोल सकते हो। तो यहां पर जो बायगा ट्राइब है ये ग्रुप है जो कि नॉर्मली छत्तीसगढ़ में इनको अभी हैबिटेट यानी कि रहने का स्टेटस मिल गया है, और ये आज की डेट में फॉरेस्ट राइट के तहत इनको यहां पर यह अधिकार दिया गया है जो हमारे देश के अंदर में फॉरेस्ट राइट है। ये जो पर्टिकुलर बा, जो बायगा जो ट्राइब है यहां पर ये ये एक पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप है जो कि सेमी नोमेडिक है, यानी कि आज यहां तो कल कहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन का इस्तेमाल करते हैं, ये याद रखना, शिफ्टिंग कल्टीवेशन को अलग अलग रीजन में अलग अलग नाम से पुकारा जाता है। इसको यहां पर बोलते हैं बेवर। मतलब क्या होता है, एक जगह इन्होंने आज की डेट में पेड़ काटे, पेड़ काटने के बाद में वहां पर इन्होंने एग्रीकल्चर यानी कि खेती बाड़ी की, वहां पर फिर जमीन जो है वो बंजर हो गई खेती करते करते, फिर इसको छोड़कर ये कहीं और चले गए, वहां पर पेड़ काटे, आग लगाई और फिर वहां पर खेती बाड़ी करना स्टार्ट कर दी। तो शिफ्ट होते रहते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर, तो इसको यहां पर ये पर्टिकुलर नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। इसी के साथ में महुआ एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसको यहां पर एक तरीके से फूड और ड्रिंक की कैटेगरी में आप लोग यहां पर बोल सकते हो। सेंसस 2011 के हिसाब से अगर मैं आप लोगों से बात करूं शेड्यूल्ड ट्राइब के बारे में, तो 104 मिलियन, जो कि लगभग आठ, साढ़े आठ या फिर नौ आप लोग याद रख लेना मोटा मोटा कि 9% आज की डेट में हमारे देश के अंदर में ट्राइबल कम्युनिटी आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है। अब बात करते हैं ट्राइबल कम्युनिटी के अंदर में एक और कम्युनिटी जिसको बोलते हैं पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप। अब यहां पर इसके बारे में याद रखना, पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप जो है ये यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ये टोटल मिलाकर हमारे देश के अंदर में, मैं 1975 के बारे में बात कर रहा हूं, एक कमीशन आया था जिसको बोलते हैं देबर कमीशन, और उसने रिकमेंड किया था कि यार एक ग्रुप अलग से होना चाहिए जिसके ऊपर हमारा ज्यादा फोकस होना चाहिए। तो करेंटली इस रिकमेंडेशन के बेस पर 75 ट्राइब ऐसी हैं हमारे देश के अंदर में जो कि 18 स्टेट में फैली हुई है और एक यूनियन टेरिटरी में है। और उड़ीसा जो है वो one of the highest member आप लोगों को देखने को मिलेगा जहां पर पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप पाया जाता है। अब इंटरेस्टिंग चीज मैं आप लोगों को यहां पर बताता हूं, हो सकता है ये आप लोगों ने इसके बारे में नहीं सुना हो। अब तक कई सारे क्वेश्चन इस पर्टिकुलर टॉपिक से पूछे जा चुके हैं। सबसे पहले तो क्वेश्चन ये बना था कि कौन सा कमीशन है, तो यहां पर देबर कमीशन आप लोग याद रखिएगा। करेंटली टोटल कितनी particularly vulnerable group tribal community group के लोग हैं यहां पर, ये 75 हैं। और कौन से स्टेट में सबसे ज्यादा है, तो उड़ीसा में है। स्टेटमेंट देकर यह भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है एक बार कि हमारे देश के अंदर में टोटल मिलाकर 75 पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप है। दूसरी स्टेटमेंट में यह दे दिया कि ऑल ओवर इंडिया के अंदर में पाए जाते हैं, नहीं, स्टेटमेंट गलत है। 18 स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी में पाए जाते हैं, ऑल ओवर इंडिया के अंदर में ये नहीं पाए जाते हैं। तो ये याद रखना। जो झूम कल्टीवेशन होती है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन होती है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा चुके हैं। तो बहुत ही बेसिक और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फैक्ट है, इसको आप लोग मत भूलिएगा, ठीक है ना।
और दोस्तों पास्ट में कई सारी स्कीम्स भी यहाँ पर लॉन्च की गई है पर्टिकुलरली ट्राइबल कम्युनिटी के लिए। यहाँ पर याद रखना, जैसे कि प्रधानमंत्री पीवीटीजी डेवलपमेंट मिशन यहाँ पर लॉन्च किया गया था, तो ताकि बेसिक फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड कराया जा सके। ट्राइबल कम्युनिटी में सिकल सेल एनीमिया की बीमारी को खत्म करने की भी बात की गई थी, क्योंकि इसकी वजह से काफी जो प्रॉब्लम देखने को मिलती है। एकलव्य स्कूल आप लोगों को देखने को मिलते हैं। और इसी के साथ में पीएम विश्वकर्मा, ये बेसिकली कौशल सम्मान, ये पीएम विकास जिसका नाम दिया गया, तो सपोर्ट करने के लिए ये भी आप लोगों को यहां पर देखने को मिला। तो पास्ट में काफी सारी चीजें आप लोगों को यहां पर देखने को मिली, तो ये बेसिक आइडिया आप लोग रख सकते हैं। ऐसी स्कीम के बारे में कई बार आप लोगों से एग्जाम में पूछे गए हैं, तो हल्का सा याद रख सकते हैं। बात की जा रही है टेली मानस सेवा के बारे में। टेली मानस सेवा जो है ये एक union health and family welfare ministry का एक इनिशिएटिव था, जिसमें ये यूनिवर्सल एक्सेस, ताकि यहां पर एक तरीके से इक्विटेबल, एक्सेसिबल, अफोर्डेबल और एक तरीके से quality mental health service provide कराई जा सके 24/7, ताकि यहां पर लोग जो हैं वो फ्रस्ट्रेट फील करते हैं, इरिटेट फील करते हैं, तो उनको सपोर्ट प्रोवाइड कराया जा सके। तमिलनाडु, महाराष्ट्र, तेलंगाना, जम्मू कश्मीर, अलग अलग राज्य, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, कर्नाटका में काफी लार्ज स्केल पर यहां पर पार्टिसिपेशन देखने को मिला। होता क्या है, आप लोगों के साथ में कनेक्ट किया जाता है इंटरनेट के थ्रू। अगर आप लोग कुछ अच्छा फील नहीं कर रहे हैं तो एक तरीका सपोर्ट प्रोवाइड कराने की कोशिश की जाती है, ताकि कोई इंसान जिंदगी में गलत स्टेप उठाकर सुसाइड वगैरह जैसे थॉट जो आते हैं उनको रोका जा सके। तो ये काफी कारगर साबित हुई और ये बताया जा रहा है 3,50,000 से ज्यादा लोगों के साथ में यहाँ पर अब तक इसको कनेक्ट कर चुके हैं और अभी आगे आने वाले टाइम में और कनेक्ट होंगे। तो ये तो कोई नहीं पूछ रहा आप लोगों से कितने सारे लोगों को फैसिलिटी हो चुकी है। अब ये जरूर पूछ सकते हैं कि टेली मानस इनिशिएटिव किस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है और यहाँ पर ये किस पर्टिकुलर पर्पज के लिए लॉन्च किया गया था। तो मेंटल हेल्थ सर्विस है यहाँ पर ये एक, ये आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो बेसिक है और इंपॉर्टेंट भी है, तो इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। एक पर्टिकुलर सिस्टम यहां पर अभी न्यूज में था जो कैबिनेट के द्वारा अप्रूव किया गया, मेरा युवा भारत। मेरा युवा भारत यहां पर एक पर्टिकुलर इनिशिएटिव है, ये बेसिकली माई भारत, फोकस दिया गया यूथ यानी कि यंग जनरेशन के डेवलपमेंट के बारे में। आप लोग ये सोच के देखो आप लोग की एज क्या है और उस एज में आप लोग 20 साल जोड़ लो, आप लोग को पता चल जाएगा कि लगभग इस टाइम पर आते आते लगभग 15 से 20 साल में हमारे देश की जो यंग जनरेशन है वो बुजुर्ग होती हुई नजर आएगी। तो क्यों ना इस यंग जनरेशन को कोई ना कोई स्किल देकर, कोई ना कोई सपोर्ट प्रोवाइड कराकर इनका डेवलपमेंट किया जा सके। तो इसी को ध्यान में रखते हुए यहां पर ये स्कीम लॉन्च की गई नेशनल यूनिटी डे के उपलक्ष्य में, यहां पर ये आप लोग याद रखना, ठीक है। थर्टी फर्स्ट जो आप लोगों को पता है अक्टूबर नेशनल यूनिटी डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। किस इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी से रिलेटेड है जरा बताइए। ये यहां पे क्या करेंगे, यहां पर ये एक तरीके का एक ऐसी बॉडी है जिसमें यहां पर जो यूथ है खासकर 15 साल से लेकर 29 साल के बीच का, उसको सपोर्ट प्रोवाइड कराया जाएगा यहां पर नेशनल यूथ पॉलिसी के तहत में। लीडरशिप की क्वालिटी होनी चाहिए, ठीक है। एस्पायर <coughs> बेटर एक एस्पायरेंट कम्युनिटी है उसको एक सपोर्ट प्रोवाइड कराया सके, ठीक है। इसी के साथ में जो भी एग्जिस्टिंग प्लान है वो उन तक पहुंचाए जा सके। मतलब एक तरीके से उनके लिए एक ऐसा माहौल बनाकर चलना ताकि हमारी जो यूथ है वो आगे बढ़ता हुआ यहां पर नजर आए। तो ये याद रखना, नेशनल यूनिटी डे के उपलक्ष्य में यहां पर इसको एक तरीके से लॉन्च किया गया ताकि युवा भारत को हम लोग आगे लेकर चल सकें। तो युवा लेड डेवलपमेंट की बात यहां पर की जा रही है, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो कंफ्यूजन आना कतई नहीं है। जब दो ऑर्गेनाइजेशन एक साथ में मिल जाएं और वो कुछ डेवलपमेंट करने की कोशिश करें, उसमें से एक इंटरनेशनल लेवल पर काम करने वाला हो और दूसरा हमारे देश की ऑर्गेनाइजेशन हो, तो क्वेश्चन बनने के चांसेस आप लोगों से बन सकते हैं। ऐसे ही बात की जा रही है यहां पर ICRISAT साथ में मिलकर CGIARA के बारे में, CGIAR, ठीक है। तो यहां पर जो CGIAR है ये तो एक तरीके का आप लोगों को ग्लोबल लेवल का इनिशिएटिव देखने को मिलेगा, और ICRISAT जो है यहां पर ये हमारे देश का इनिशिएटिव है। तो यहां पर क्या-क्या काम किया जाएगा इसके थ्रू हम लोग वो बेसिकली बात करेंगे, क्योंकि जब भी कोई भी सोसाइटल डेवलपमेंट के लिए कोई ऐसा इनिशिएटिव आप लोगों को यहां पर देखने को मिलता है तो उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से यहां पर पूछा जा सकता है, ठीक है। तो CGIAR, तो इसके बारे में आप लोगों से मैं बात करूंगा। ये एक तरीका इनिशिएटिव है जिसको बोलते हैं consultative group on international agriculture research भी आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। तो इसमें यहां पर एग्रीकल्चर के ऊपर फोकस दिया जाता है, लैंड के ऊपर फोकस दिया जाता है, फूड के ऊपर फोकस दिया जाता है और वाटर के ऊपर यानी कि पानी के ऊपर फोकस किया जाता है। रीजन क्या है? रीजन ये है कि यहां पर क्लाइमेट क्राइसिस की वजह से इनके ऊपर अगर इंपैक्ट पड़ेगा तो देश में अलग-अलग कंट्री के अंदर में भी यहां पर फूड सिक्योरिटी जो है वो खतरे में पड़ती नजर आएगी। तो आज की डेट में लगभग 80 कंट्री के साथ मिलकर यहां पर ये काम करते हैं और पब्लिकली फंडिंग नेटवर्क आप लोगों को यहां पर ये देखने को मिलेगा। इसका मतलब यहां पर क्या हो गया कि इनका पूरा का पूरा फोकस ये रहता है कि कैसे मिलकर हम लोगों को काम करना है, ठीक है, ताकि चीजों को सुधारा जा सके, ठीक है। इसी के साथ में जो यहां पर ICRISAT है, यहां पर international crop research institute for semi arid tropics, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा तेलंगाना है, तेलंगाना बेसिकली हमारे देश के अंदर में, हैदराबाद के अंदर में। और रीजनल ऑफिस आप लोगों को नैरोबी केन्या और इसी के साथ में बमाको माली के अंदर देखने को मिलेगा। आप लोग बोलोगे सर ये इंस्टीट्यूट कोई सुने सुने से नहीं लग रहे, ये तो ऐसे हैं इनके बारे में जैसे ज्यादा सुना भी ना हो। रीजन क्या है, एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी आप लोगों को ज्यादातर बेसिकली डेवलपिंग कंट्री में देखने को मिलेगी, तो इसलिए वहां पर ये ज्यादातर काम करते हैं। जैसे यूएसए, जापान, ये सारे जो देश हैं ये डेवलप कंट्री हैं, ठीक है, उनकी इकोनॉमी एग्रीकल्चर के बेस नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग बेस्ड इकोनॉमी उनकी देखने को मिलेगी। ये 1972 में यहां पर फाउंड किया गया था। 2021 के अंदर में Africa food prize for the tropical जो यहां पर बेसिकली लेगुमिनस प्रोजेक्ट के तहत में यहां पर दिया गया, जो कि इन्हीं के द्वारा सपोर्ट किया गया प्रोजेक्ट था। तो ये एक तरीके से इंटरनेशनल लेवल पर काफी अच्छा इंस्टीट्यूट आप लोग बोल सकते हो, जो कि अपने ग्राउंड लेवल पर काम करता हुआ नजर आता है। तो बेसिक इंपॉर्टेंट याद रख सकते हैं आप लोग।
हमारे देश के अंदर में आज की डेट में वो खासकर जो कोस्टल एरिया है उनको कनेक्ट करने की कोशिश की जा रही है और बॉर्डर एरिया को भी कनेक्ट करने की कोशिश की जा रही है। उसी इनिशिएटिव में आगे बढ़ते हुए अरुणाचल प्रदेश के अंदर में हमारे देश के अंदर सात नए ब्रिज प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च किए गए। याद रखना यहां पर एक स्कीम का नाम मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, क्योंकि ये जो लॉन्च किया गया है लगभग 118 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट, इसमें अलग अलग सात लेवल पर आप लोगों को यहां पर काम करते हुए अलग अलग जो ब्रिज हैं उनके बारे में बात की जा रही है। पर लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है वो है यहां पर सेतु बंधन स्कीम के बारे में याद रखना, ठीक है। आप लोगों को डायरेक्ट क्वेश्चन देकर ये पूछ लेंगे कि सेतु बंधन स्कीम जो है वो किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है। तो याद रखना जब कनेक्टिविटी की बात की जा रही है तो रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे हमारे देश की जो मिनिस्ट्री है वो यहां पर काम करती है। इसका जो ऑब्जेक्टिव है यहां पर वो है किस तरीके से हम लोग चीजों को इंप्रूव कर सकते हैं, ये आप लोग यहां पर याद रखना, कनेक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं। सेंट्रल रोड इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है जहां से पैसा आता है इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए, और स्टेब्लिश किया गया था 2000 में। तो यहां पर प्रीवियसली इसको सेंट्रल रोड फंड बोलते थे, पर लेकिन अब इसका नाम सेंट्रल रोड के साथ में इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि ढांचागत विकास भी करना है, क्योंकि जो ब्रिज बनाना है वो रोड नहीं, वो एक, एक तरीके से ढांचा बनाने वाली बात होगी, ठीक है। तो यहां पर समझ सकते हैं, तो नाम चेंज किया गया। ये एक तरीके से कनेक्ट है जो पर्टिकुलर बॉडी है, ये है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के साथ में साथ में, ठीक है। फंड कहां से इकट्ठा होता है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जो मुझे आप लोगों को बताना भी था। सेस इंपोज किया जाता है एक्साइज ड्यूटी और पेट्रोल डीजल के साथ में। मतलब क्या हो गया, अब इसको थोड़ा सा आप लोग समझिए। आज की डेट में अगर आप लोग अपनी गाड़ी बाइक कहीं पर भी पेट्रोल डीजल अगर आप लोग गिराते हो तो उसका जो प्राइस होता है वो काफी ज्यादा हाई आप लोगों को देखने को मिलता है। तो उसमें कई तरीके के टैक्स जो हैं वो वहां पर लगे होते हैं। तो उसमें से एक टैक्स होता है जिसको आप लोग बोलते हैं सेस। सेस का मतलब क्या होता है, इसको बोलते हैं टैक्स ऑन टैक्स, यानी कि जो भी आप लोग टैक्स पे कर रहे हैं, मान लीजिए आप लोगों ने सौ रुपए पे किया टैक्स, ठीक है, तो उसके ऊपर जो है यहां पर पांच रुपए सेस लगा दिया। मतलब ये सेस पर्टिकुलर पर्पज के लिए लगाया जाता है। जैसे यहां पर इस पर्टिकुलर फंड में पैसा पहुंचाने के लिए लगा दिया, जिसको central road and infrastructure fund बोलते हो। तो अगर कहीं पर आप लोग सौ रुपए का आपका टैक्स हो गया तो अब आप लोगों को सौ रुपए नहीं एक सौ पांच रुपए पे करना पड़ेगा, पांच रुपए सेस हो गया। इस सेस की सबसे इंटरेस्टिंग खासियत पता है क्या है, इसको स्टेट के साथ में शेयर नहीं करती है सेंट्रल गवर्नमेंट। क्यों? क्योंकि पर्टिकुलर पर्पज के लिए इसको इकट्ठा किया गया है, और अगर पर्टिकुलर पर्पज के लिए इकट्ठा किया गया है तो स्टेट के साथ में शेयर कर दिया तो उसको कहीं और यूज करते हुए नजर आएंगे। तो इसलिए इसके बारे में याद रखना। और इसके चलते कई बार स्टेट गवर्नमेंट रोते रहते हैं कि तुम जो है इतना पैसा इकट्ठा कर लेते हो, हमारे साथ में शेयर नहीं करते हो। तो ये पर्टिकुलर जो स्कीम है, कहने के लिए तो रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे की स्कीम है, पर पैसा किससे आ रहा है, central road and infrastructure fund से आ रहा है, और वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में आती है। तो इसलिए घुमा फिरा कर भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है एक पर्टिकुलर स्कीम के बारे में। तो स्कीम इंपॉर्टेंट है, उसको लेकर कंफ्यूजन आना कतई नहीं है, ठीक है। कोई डाउट हो तो बताना, उसको दूर किया जाएगा।
ये एक ऐसी न्यूज है जिसको आप लोग हेल्थ के साथ में भी कनेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर ये एक ऐसी न्यूज है जिसको गवर्नेंस के साथ में भी कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि कोई बीमारी को खत्म करना ये आसान काम नहीं होता है, ठीक है। अभी यहाँ पर लाओस जो है वो सेकंड कंट्री बन गया है आफ्टर बांग्लादेश, जिसके द्वारा यहाँ पर एलिमिनेट कर दिया गया है लिम्फेटिक फिलेरिसिस। लिम्फेटिक फिलेरिसिस के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, हाथी पांव के नाम से इसको नॉर्मली बीमारी को जानते हैं। बहुत ही ज्यादा खतरनाक बीमारी होती है, पांव का साइज जो है खतरनाक लेवल पर बढ़ जाता है जिसकी कुछ हद नहीं है। तो ये एक पर्टिकुलर जो वॉर्म्स होते हैं जिनको बेसिकली आप लोग फ्लेरियल बोलते हो, उसकी वजह से यहां पर फैलता है, ठीक है। यहां पर जो शब्द लिखा हुआ है जिसका नाम आप लोग याद रखना है, इसको बोलते हैं वुचेरिसिस, वुचेरिया, ठीक है। तो ये वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी ये बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये क्या है यहां पर, ये एक तरीके से रेस्पॉन्सिबल है 90% ऑफ केसेस के लिए। इसी के साथ में नेक्स्ट है ये है ब्रुगिया मालिया, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसकी वजह से भी काफी होता है। और यहां पर नेक्स्ट है यहां पर ये है बुगिया तिमोरी। तो यहां पर पहले वाला आप लोगों को याद रखना है कि 90% केसेस इसकी वजह से होते हैं। अभी प्रेजेंट टाइम पर रिसेंटली अभी बांग्लादेश ने इसको अपने देश से एलिमिनेट किया था, अभी यहां पर ये लाओस भी जो है इसको एलिमिनेट करने वाला नेक्स्ट देश बन गया है। तो आप लोगों से ये क्वेश्चन डायरेक्टली एग्जाम में पूछा भी जा सकता है, तो कंफ्यूज आना नहीं है। जिस किसी को देखना है कि कहां पर एग्जैक्ट लोकेशन आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो यह आप लोगों के सामने एग्जैक्ट लोकेशन जो कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं। ये अपनी प्यारी कंट्री है, पड़ोस में यहां पर आप लोगों को ये देश नजर आ जाएगा और बांग्लादेश ऑलरेडी यहां पर इसको खत्म कर चुके हैं। यहां पर आप लोग बांग्लादेश देख सकते हैं, ठीक है। तो इसको लेकर कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। कल को क्वेश्चन पूछे तो हल्का सा आइडिया रख सकते हैं, क्योंकि कई बार क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं। डब्ल्यू एच ओ भी अपने प्लान बनाए बैठा है कि इन बीमारी को खत्म करना है 2021 से लेकर 2030 तक का, और नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल जो डिजीज है उसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा लिम्फेटिक फ्लेरिसिस, ठीक है। यानी कि ट्रॉपिकल रीजन में ऐसी बीमारियां जिनके बारे में कोई ज्यादा बातें नहीं करता है ये, इसलिए यहां पर इसकी वजह से ये चीजें फैलती हुई भी नजर आती हैं। ओके दोस्तों, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनको आप लोगों को बेसिकली एग्जाम के लिए बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए। उसमें से ये एक चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी, रेलवे पुलिस फोर्स के द्वारा यहां पर ऑपरेशन चलाया गया, जिस ऑपरेशन का नाम यहां पर सेवा आप लोगों को देखने को मिलता है। सेवा एक ऑपरेशन है, इसी के साथ में ऑपरेशन डिग्निटी है, ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते हैं, और यहां पर जो आप लोगों को देखने को मिलेगा मिशन जिसका नाम रखा गया यहां पर जीवन रक्षा ऑपरेशन, यहां पर इसी के साथ में मातृशक्ति, ये अलग अलग तरीके के ऑपरेशन आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो इसके बारे में हल्का सा मैं आप लोगों को आइडिया बताऊंगा, जिससे कि अगर कल को क्वेश्चन पूछा है तो आप लोग कंफ्यूजन में ना आए। ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते अभी यहां पर न्यूज में था। इसमें क्या होता है, ये यहाँ पर आरपीएफ जो है इंडियन रेलवे की, वो यहाँ पर बेसिकली इसकी फोर्स जो है वो बच्चों को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करती है। अगर कोई बच्चा खो गया है उसको उसकी फैमिली से मिलाने का काम करती है। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स हमारे देश की एक ऐसी फोर्स है जो कि काफी इंपॉर्टेंट और 1957 में इसको बनाया गया था, और ये आर्म फोर्स डिक्लेयर की गई एज ए आर्म फोर्स 1985 में। तो ये एक आर्म फोर्स की कैटेगरी में भी आप लोगों को देखने को मिलेगी।
ऑपरेशन, जैसे कि मैं आप लोगों से कई सारे ऑपरेशन के बारे में बात की, इसमें एक ऑपरेशन यहां पर नार्कोज अभी रिसेंटली एग्जाम में पूछा गया था। ये यहां पर क्या है, ये कोशिश करती है कि जो ड्रग ट्रैफिकिंग है, यानी कि रेलवे के अंदर में कोई भी यहां पर ड्रग्स वगैरह ले जाता हुआ न मिले और उसको यहां पर पकड़ा जा सके, ठीक है। तो ये समझ सकते हैं आप लोग यहां पर, क्योंकि पहले भी कैसे इंसिडेंट काफी देखने को मिले हैं। ऑपरेशन वाइल्ड, आप लोग यहां पर ऑपरेशन यहां पर बेसिकली वाइल्ड भी देखने को मिलेगा, डब्ल्यू I L E P. ये क्या है यहां पर कि कोई भी यहां पर जो हमारे देश के अंदर में इंडेंजर्ड तरीके की कैटेगरी में जो भी यहां पर हमारे जो पेड़ पौधे जो एक तरीके जीव जंतु आते हैं तो उनको भी प्रोटेक्ट किया जा सके, उनको भी यहां पर कोई व्यापार न करे, ठीक है। जो प्लांट होते हैं प्रीसियस वाइल्ड लाइफ के, उसके ऊपर बात की गई, तो उसके चलते यहां पर यह ऑपरेशन स्टार्ट किया गया। इसी में यहां पर ऑपरेशन सतर्क, यानी कि सतर्क लोंडा, ठीक है, तो ये आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। ये यहां पर ऑपरेशन जो स्टार्ट किया गया ये बेसिकली इसी से रिलेटेड आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा कि किस तरीके से कोई भी अगर कुछ ऐसी एक्टिविटी देखने को मिलती है तो यहां पर कई बार ना क्या करते हैं, उसको पकड़ लिया, चेन खींचकर उसको रोक दिया, ऐसी कई हरकतें होती हैं। फिर कुछ ऐसी एक्टिविटी लेकर घूम रहे हैं जो कि अलाउ नहीं है यहाँ पर, तो यहाँ पर उसके लिए एक ऑपरेशन यहाँ पर यह भी चलाया गया था। ऑपरेशन नार्कोस के बारे में आप लोगों को मैंने बता दिया, तो कोई कंफ्यूजन यहाँ पर नहीं होना चाहिए। तो कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, नन्हे फरिश्ते हो गया, ये बहुत सारे ऐसे ऑपरेशन हैं जो कि टाइम टू टाइम आप लोगों से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने आप लोगों को सारे एक जगह इकट्ठे बता दिए, कल को क्वेश्चन बने तो याद होना चाहिए, मैच करने के लिए आ सकते हैं। एनसीआर वाले रीजन को कनेक्ट करने के लिए बहुत सारे इनिशिएटिव चलाए जा रहे हैं। छोरा एनसीआर वाला आप लोगों ने सुना होगा <laughs> गाना किस किस ने सुना है। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा first rail rapid transit system जो कि अभी रिसेंटली यहां पर गाजियाबाद के अंदर में लॉन्च किया गया, इसको यहां पर रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम का भी नाम यहां पर दिया गया है। ये क्या कर रहा है कि एनसीआर को कनेक्ट करने की बात करें यहां पर आने वाले टाइम में यहां पर दिल्ली पे ऊपर जो बर्डन है उसको कम करने के लिए अलग अलग इनिशिएटिव स्टार्ट किए जा रहे हैं, ताकि दिल्ली से मान लीजिए दिल्ली से कोई गाजियाबाद के थ्रू कोई मेरठ जा रहा है, पानीपत जा रहा है, अलवर जा रहा है, इस तरीके से हरियाणा के अंदर में भी आप लोगों को देखने को मिलेगा इनिशिएटिव। तो दिल्ली के आसपास जो भी रीजन है उस तक यहां पर ये कनेक्टिविटी की बात की जा रही है, अलग अलग फेज में आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा, जिससे कि दिल्ली के ऊपर जो बर्डन है उसको कम किया जा सके, क्योंकि मैक्सिमम लोग जो हैं वो आसपास वाले रीजन से आकर दिल्ली के अंदर में रहते हैं, इसलिए दिल्ली के ऊपर बर्डन काफी ज्यादा खतरनाक है। अगर पास में कोई एरिया होगा वहां से आना जाना आसान होगा तो दिक्कतें देखने को नहीं मिलेगी। 160 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से यहां पर गाड़ी चलती हुई आप लोगों को नजर आएगी। National capital regional transport corporation यहां पर आप लोगों को ये देखने को मिलेगा, जो कि कहीं ना कहीं काफी ज्यादा फायदेमंद आप लोगों को नजर आएगा आने वाले टाइम में। अभी रिसेंटली आप लोगों ने यहां पर एक फेस्टिवल देखा जिसके बारे में बार बार बात की जाती है। ये बात की जा रही है आदि महोत्सव के बारे में। आदि महोत्सव एक ट्राइबल फेस्टिवल है जो कि यहां पर नॉर्मली अक्टूबर के महीने में देखने को मिलता है, और ये एनुअल ट्राइबल फेस्टिवल स्टार्ट किया गया था 2017, यानी कि 2017 से पहले यहां पर ये नहीं देखने को मिलता था।
अब की बार का जो फेस्टिवल है ये अहमदाबाद गुजरात के अंदर में आप लोगों को देखने को मिला। क्वेश्चन क्या बन सकता है यहाँ पर, ये एक तरीके का इनिशिएटिव है यहाँ पर किसके बीच में, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर और यहाँ पर जो हमारे देश के अंदर में, इसी के साथ में ट्राइबल कोऑपरेटिव मार्केटिंग जो यहाँ पर डेवलपमेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया है, जिसको T R I E T R I F E D आप लोग बोलते हो। एम सीधा सीधा क्या है, एम यहां पर सीधा सीधा यह है कि किस तरीके से हम लोग फैमिलियर कर सकते हैं, चीजों को आगे लेकर चल सकते हैं, खासकर ट्राइबल कल्चर के बारे में बात की जा रही है, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ट्राइबल कल्चर पहुंचा सकते हैं। तो ये एक छोटा सा फेस्टिवल है जो कि आप लोगों से पूछा जाए अब की बार कहां पर देखने को मिला, किस किस का इनिशिएटिव है और इसका क्या एम है, तो एक छोटा सा क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्ट बन सकता है, ठीक है। इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव यहां पर food safety and standard authority of India का, बताइए किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है food safety and standard authority of India. इसने क्या काम किया है अभी आज की डेट में आप लोग मार्केट में कुछ भी खरीदने जाते हैं तो उस पर बहुत छोटे छोटे शब्दों में लिखा रहता है कि एक्सपायरी डेट क्या है, इसके अंदर में क्या क्या चीजें हैं। अब यहां पर कई सारे लोगों की जो नजर होती है वो कमजोर होती है, तो क्यूआर कोड का इस्तेमाल कर कर अब यहां पर उसको अच्छे से पढ़ा जा सकता है, समझा जा सकता है, उसको ढंग से जाना जा सकता है। तो क्यूआर कोड के अंदर में सारी इंफॉर्मेशन जो है वो इनबिल्ट यहां पर की जा रही है। मतलब कि एक तरीके से इसके अंदर में क्या क्या कंटेंट है, किस तरीका है ये वेज नॉन वेज। कई बार ऐसा रहता है ना कि इंसान जो है वो मान लीजिए वेजिटेरियन है, उसको नॉन वेज खिला दिया तो वो तो ये मानता है कि यार मेरे तो धर्म भ्रष्ट हो गया, तो वो वाली कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये गलत है किसी की भावनाओं के साथ में खेलना। तो food safety and standard authority of India ने ये स्टार्ट किया यहां पर बेसिकली ताकि इन चीजों को आगे लेकर आ जा सके। ये food safety and standard authority of India एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बॉडी है, एक एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, यानी कि कानून पास कर कर हमारे देश में इसको 2006 में ये बेसिकली एक कानून लाया गया था, उसके बाद में इसको एस्टेब्लिश किया गया 2008 में, स्टैट्यूटरी स्टेटस मिला, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, हेल्थ फैमिली वेलफेयर मिनिस्ट्री के अंडर में आप लोगों को देखने को मिलती है। ये प्रोटेक्ट करती है पब्लिक हेल्थ बेसिकली। कई सारे इनिशिएटिव है, ये बताते हैं कि हाँ रियलिटी में ये काम करती है, झूठ नहीं बोल रहे। ये है स्टेट फूड इंडेक्स देख लो आप लोग उठाकर, ईट राइट अवार्ड देख लो, ईट राइट मेला देख लो, ये सारी की सारी चीजें क्या बताती हैं कि हाँ ये बॉडी जो है वो शानदार तरीके से काम करती है लोगों की हेल्थ को ध्यान में रखते हुए। तो ये चीजें आप लोग यहां से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। बेसिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाए तो कंफ्यूजन आना कतई नहीं है, ठीक है। ये स्कीम भी कई बार पास्ट में पूछी जा चुकी है, हल्का सा आइडिया आप लोगों को दे देता हूं। सेल्फ हेल्प ग्रुप के द्वारा अभी यहां पर नर्सरी स्टेब्लिश की गई उम्मीद स्कीम के तहत में, ये यहां पर वुमेन इंपावरमेंट का काफी ज्यादा काम कर रही है। तो आप लोगों से डायरेक्ट पूछा है ये उम्मीद स्कीम क्या है भाई। ये उम्मीद स्कीम जो है जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन में आप लोगों को यहां पर देखने को मिली। एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है जिसमें सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट जो है वो मिलकर काम करेगी ताकि सेल्फ डिपेंडेंट या फिर सेल्फ सफिशिएंट बनाया जा सके लोगों को, तो उनको एनकरेज करती है। अगर कोई वुमेन हेल्प ग्रुप है तो उसमें और अच्छे से यहां पर सपोर्ट करती है। तो यहां पर अभी ऐसे ही इनिशिएटिव का फायदा जो है वो स्टेट के अंदर में बेसिकली मतलब हमारे देश के अंदर में जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में देखने को मिला। तो ये उम्मीद स्कीम याद रखिएगा, छोटा सा आइडिया रख सकते हैं, एटलीस्ट क्वेश्चन बने तो ये ना लगे कि यार क्या आ गया पता ही नहीं था इसके बारे में, तो ठीक है।
दोस्तों आप लोग जब भी प्रिपरेशन करना स्टार्ट करो तो एक चीज हमेशा ध्यान में रखा करो कि आप लोगों को अपनी प्रगति चेक करनी चाहिए कि आप लोगों की पढ़ाई जो है वो सही डायरेक्शन में जा रही है नहीं जा रही है। इसका सबसे आसान तरीका क्या है, जो भी आप लोग पढ़े उनसे क्वेश्चन प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो। अगर क्वेश्चन लग पा रहे हैं तो इसका मतलब सही डायरेक्शन में जा रही है, और नहीं लग पा रहे हैं तो इसका मतलब थोड़ा सा उसको इंप्रूव करो और फिर से चीजों को लेकर चलो। ऐसे ही हमारे देश के अंदर में जो भी प्रोग्राम प्रक्रिया चल रही है सारी की सारी, उनका ब्यौरा लिया जाता है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के द्वारा डायरेक्टली, और उसके लिए एक इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था जिसका नाम था प्रगति। प्रगति का मतलब क्या है, proactive governance, timely implementation. तो ये एक प्लेटफॉर्म है यहाँ पर जो कि मल्टीपर्पज और मल्टी मॉडल प्लेटफॉर्म आप लोगों को देखने को मिलेगा। मतलब सारे काम यहीं पर ही आप लोगों को नहीं कहते कि, कि एक तरीके से ऑल इन वन टाइप में, तो ये समझ सकते हैं आप लोग। यहाँ पर लॉन्च किया गया 2 मार्च 2015 में। बेसिकली ये एक तरीके से ऐसा इनिशिएटिव ताकि सही चीजें से सारी कंट्रोल की जा सके। Video conferencing, digital data management और जियो स्पेशल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए ये यहां पर एक ऐसा सिस्टम है जिसमें union government secretariat, chief secretariat और पीएमओ मिलकर यहां पर सब पर नजर रखते हैं कि कौन क्या कर रहा है। इसको स्टैब्लिश किया गया था नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के द्वारा ताकि ज्यादा से ज्यादा कनेक्टिविटी यहां पर बढ़ाई जा सके, यानी कि सबको एक ही जगह सबका इलाज कर देना कि हाँ भाई यहां आ जाओ, इस हॉस्पिटल में सब चीजों का इलाज है। तो ये वो वाला हॉस्पिटल आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। तो इसलिए यहां पर ये गवर्नेंस का एक काफी शानदार उदाहरण आप लोग बोल सकते हैं कि कम एफर्ट डालकर सबके ऊपर में नजर रख लेना, ठीक है। तो प्रगति के बारे में याद रखना, 2015 में इसको लॉन्च किया गया था इसी पर्टिकुलर पर्पज के लिए। ओके, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पर आजकल कुछ ज्यादा ही खलबली देखने को मिलती है, ठीक है। तो क्वेश्चन आप लोगों से बन सकते हैं, एक एक कर कर डिस्कस करते हैं पॉइंट। दोस्तों आज की डेट में अगर कोई भी काम आप लोगों को करना है अपने देश के अंदर में, बेसिकली व्यापार से रिलेटेड, तो किसी न किसी तरीके से समुद्र के रास्ते कोई ना कोई सामान जाता हुआ आप लोगों को नजर आएगा, चाहे हम लोग खरीदे चाहे हम लोग बेचें। तो इसी को ध्यान में रखते हुए UNCTAD क्या है इसके बारे में भी बात करूंगा। इसने यहां पर यह बोला है कि 20% का यहां पर इंक्रीज हो गया है जो एमिशन देखने को मिलता है शिपिंग इंडस्ट्री से, यानी कि दुनिया भर का व्यापार आज की डेट में हो रहा है। और 2012 से लेके अगर 22 तक भी आप लोग देखोगे तो एक अच्छा खासा इंक्रीमेंट आप लोगों को यहां पर इसका नजर आ रहा है, ठीक है। तो जो टैंकर जा रहे हैं या फिर आप लोग देखते हैं जो यहां पर कंटेनर जा रहे हैं या फिर इंसानों को भी लाया ले जा रहा है, तो उसकी वजह से जो भी एमिशन होता है, सड़कों पर तो गाड़ियां चलती हैं, पेट्रोल डीजल में आग लगती है तो यहां पर आप लोगों को पता है कि इन्वायरमेंट गर्म होता है, पर लेकिन इसमें भी आप लोगों को काफी बड़ा इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा। और अगर ये वाला एमिशन बढ़ता है तो ओशियन की जो मेरीन लाइफ है, यानी कि जो यहां पर समुद्र के अंदर में जीव जंतु रहते हैं, उनके दिल के धड़कन बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी इसकी वजह से। तो जरूरी है इन चीजों को कंट्रोल करना। स्टेब्लिश किया गया था 1964 में कि कैसे प्रमोट करें ट्रेड।
इन्वेस्टमेंट डेवलपिंग कंट्री के अंदर में, जिसको आप लोग United Nation Conference on Trade and Development बोलते हैं। ये एक परमानेंट ऑर्गन है यूएन का। आप लोगों को पता है यूएन एक यूनाइटेड नेशन है, इनके सारे के सारे देश इकट्ठा आकर ग्रुप बनाना। हेडक्वार्टर जनेवा स्विट्जरलैंड में, 193 मेंबर है इसके अंदर में, और हाईएस्ट पॉलिसी मेकिंग बॉडी है यूएनसीटीएडी, ठीक है, जो कि यहां पर कॉन्फ्रेंस के थ्रू यहां पर ये देखने को मिलती है। मीटिंग एवरी 4 ईयर आप लोगों को यहां पर देखने को मिलती है, ठीक है, मीट वंस एवरी 4 ईयर, क्योंकि देखो ये एक ऐसा चीज नहीं है कि बहुत ही जल्दी जल्दी चेंज होंगे, ये आराम आराम से चेंज होगा, तो इसलिए आराम आराम से काम करते हैं मजे मजे में, <laughs> ठीक है। तो ये बिल्कुल ओलंपिक की तरीके से है बेसिकली, जैसे क्रिकेट का वर्ल्ड कप होता है, ओलंपिक होता है, तो ये कहते हैं कि एक बार 4 साल में मिल लेते हैं और उसके बाद में फिर काम करो, काम पर लगो, ठीक है। तो इससे समझ सकते हैं आप लोग यहाँ पर। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है तो ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है, तो बेसिक है, याद रख सकते हैं आप लोग। ए यू के यू एस एक ऐसा टॉपिक बन गया जिससे भर भर कर क्वेश्चन पूछे जब ये न्यूज में आया, और बनने भी थे क्योंकि हरकतें ही ऐसी कर दी यहां पर। मतलब एक इंसान के मुंह से निवाला छीनकर दूसरे इंसान को दोगे तो कैसा लगेगा। फ्रांस से ऑस्ट्रेलिया जो है वो बेसिकली खरीदने वाला था पनडुब्बी, ठीक है, जो मेरीन, जो बेसिकली सबमरीन होती है, पनडुब्बी जिसको बोलते हैं। पर लेकिन यहां पर दो देश आपस में आए जो कि लंगोटिया यार हैं, एक है यूके और दूसरा है यूएसए। उन्होंने मिलकर बोला कि फ्रांस से मत खरीद, हम तुमको देंगे। तो यहां पर उसके साथ में बेसिकली रिलेशन भी काफी ज्यादा खराब हुए, फ्रांस के जो प्राइम मिनिस्टर थे उस टाइम पर काफी गुस्सा भी हुए। तो ए यू के यू एस बनाया गया यूके और यूएसए के द्वारा, और उन्होंने बोला हम ऑस्ट्रेलिया को मिलकर क्या करेंगे, एक ट्राइलेटरल ग्रुप बनाकर इनको न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन देंगे। अब न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन का क्या फायदा है, अगर सोचो कि हमारे देश का ये कोस्टल एरिया है और यहां पर कोई हम लोग सबमरीन चलाते हैं जो कि कोयले से चलती है, डीजल से चलती है, पेट्रोल से चलती है, मतलब क्या हो गया इसका, उसका मतलब सीधा सीधा यहां पर यह हो गया कि उसको जलाने के लिए पानी, उसको जलाने के लिए हवा यानी कि ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, तो उसके लिए उसको बार बार ऊपर आना पड़ेगा या फिर बुलबुले की फॉर्म में ऊपर यहां पर पता चलता रहेगा कुछ ना कुछ गड़बड़ है। पर लेकिन जो न्यूक्लियर उससे चल रही है फ्यूल से, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, कहीं भी बैठे रहो भाई साहब, कल को कोई ऊपर आकर कोई बदतमीजी करे उड़ा दो, या फिर किसी और देश के आकर यहां पर बैठ जाए हमारा, क्योंकि पता ही नहीं चलेगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है और ऑस्ट्रेलिया इसको इसलिए लेना चाहते हैं क्योंकि रिसेंटली अभी चाइना की बदतमीजी इस पर्टिकुलर रीजन में बढ़ती नजर आ रही है। तो इसलिए यूएसए और यहां पर साथ में आ गए यहां पर यूके, और उन्होंने बोला कि हम लोग प्रोवाइड कराएंगे, और उसके लिए ए यू के यू एस ग्रुप इन्होंने यहां पर बनाया, ठीक है। तो रॉयल जो ऑस्ट्रेलियन नेवी है उसको यहां पर प्रोवाइड कराएंगे। इसमें टेक्नोलॉजी और इंफॉर्मेशन शेयरिंग की भी बात की जाएगी। तो इसके लिए एक ह्यूज डील देखने को मिली थी ए यू के यू एस के अंदर में, उसकी वजह से यहां पर न्यूज में आया था। तो यूके ने अभी यहां पर 4 बिलियन का कॉन्ट्रैक्ट किया है, जिसके चलते यहां पर यह फिर से न्यूज में आ गया है। तो बेसिक इंपॉर्टेंट क्यों है सारी बातें बता दी, कंफ्यूजन आना मत अब टॉपिक को लेकर। इंटरनेशनल न्यूज है, कई बार न्यूज में देखने को मिलते रहते हैं, आगे भी आएंगे और अभी भी आ रहे हैं।
वैसे जब न्यूक्लियर पावर के बारे में बात की जा रही है तो न्यूक्लियर वेपन के बारे में भी आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा कहां पर आप लोगों को देखने को मिलती है। दुनिया में सबसे ज्यादा आप लोग को यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका नहीं है, जो कि आप लोगों को नॉर्मली सोचते हो। रसिया के पास में सबसे ज्यादा आप लोगों को देखने को मिलते हैं, जो कि यूएसएसआर का एक तरीके से आप लोग बोल सकते हो कि वंशज, ठीक है, एक तरीके से ना कि उसकी लेगेसी आगे लेके चल रहा है। दूसरे नंबर पर यूएसए देखने को मिलेगा, तीसरे नंबर पर चाइना आज के डेट में, फिर आप लोगों को फ्रांस देखने को मिलेगा, फिर यूके, मतलब ये हो गए टोटल नौ है, एक दो तीन चार पांच, छठा हो गया पाकिस्तान, सातवां हो गया इंडिया, आठवां हो गया इसराइल और नौवां हो गया नॉर्थ कोरिया। तो ये देश हैं ओनली दुनिया में जिनके पास में आज के डेट में न्यूक्लियर वेपन है। इसीलिए आप लोगों को पता होगा कि नॉर्थ कोरिया बार बार चिल्लाता रहता है और यहां पर उसको कुछ नहीं बोलता है कोई भी देश। क्यों? क्योंकि एक न्यूक्लियर पावर कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। कई बार छोटे छोटे एग्जाम में, कई बार उन्हें वनडे टाइप एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ये एक पर्टिकुलर ऐसा मुद्दा है जो कि लंबे समय तक आप लोगों को न्यूज में देखने को मिलेगा, गाजा और इसराइल के बीच में जो दिक्कत देखने को मिली। तो वो तो देखो जो भी है वो तो अपनी जगह है, पर लेकिन एटलीस्ट आप लोग ये जरूर याद रखना कि लोकेशन आप लोगों से यहां पर पूछी जा सकती है। एग्जैक्ट कहां पर है, ये गाजा स्ट्रिप देखने को मिलेगी, किसके साथ में टच कर रही है, यहां पर इजिप्ट के साथ में टच कर रही है। ये यहां पर वेस्ट बैंक है, ये भी पैलेस्टीन का ही पोर्शन है। यहां पर डेड सी आप लोगों को देखने को मिलता है तीन कंट्री के जंक्शन पर, एक है जॉर्डन, एक है इसराइल और एक साइड में आप लोगों को वेस्ट बैंक देखने को मिलेगा, ठीक है। नॉर्मल जो यहां पर कैपिटल है वो तल, तल अवीव बोला जाता है, पर लेकिन दोनों चाहते हैं यरूशलेम कैपिटल बने, पर हमारी जो एम्बेसी है हमारे देश की वो तल अवीव में आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है। ऊपर गोलन हाइट है जो कि सीरिया को इन्होंने थप्पड़ मारकर छीना था उनसे, ये यहां पर इसकी वजह से ये दिक्कत में रहता है। ऊपर लेबनान है, लेबनान के अंदर में यहां पर आप लोगों को बेसिकली ग्रुप देखने को मिलेंगे हिजबुल्लाह टाइप के, जिससे यहां पर कई बार अटैक भी किए जाते हैं। और इसी के साथ में यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि मेडिटेरेनियन सी के साथ में कनेक्ट करता हुआ ये पोर्शन है, यानी कि ये लैंडलॉक एरिया नहीं है। जो कनेक्ट करने वाला ये इजिप्ट का पोर्शन है, इसको सनाई पेनिनसुला के नाम से हम लोग जानते हैं। तो ये छोटी छोटी चीजें याद रखना, बाकी तो जो चल रहा है वो दुनिया को पता ही है, उसके बारे में कुछ बात नहीं है, पर यहां पर एग्जाम के पॉइंट ऑफ से ये चीजें आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स हैं। श्रीलंका को सांस आ गया, इसलिए श्रीलंका को अभी यहां पर IORA Indian Ocean Rim Association की अध्यक्षता बेसिकली यहां पर सौंपी गई और जयशंकर साहब के द्वारा यहां पर इसको अटेंड किया गया। स्टेब्लिश किया गया था 1997 में। ये एक बॉडी है जो कि काउंसिल है फॉरेन मिनिस्ट्री की, कहां पर ये बेसिकली मॉरिशस के अंदर में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। ये इंडियन ओशियन जो है उसके आसपास वाले जो रीजन है उनको साथ में इकट्ठा लेकर चलने की कोशिश यहां पर करते हैं ताकि मिलकर साथ में रह सके। और इंडिया एक ऐसा देश है यहां पर जो कि कहीं ना कहीं सेंटर में है इसके, तो पूरा फोकस आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। कई बार चाइना भी चाहता है कि यहां पर ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर में जुड़ जाए, पर लेकिन ये है इंडियन ओशियन के नाम पर, ये आप लोग समझ सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। कई सारे डायलॉग पार्टनर भी हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर कई सारे आप लोगों को आज के डेट में इसकी जो मीटिंग होती है तो इसके द्वारा कई सारी स्टेटमेंट भी यहाँ पर दी जाती है, तो ये ऑर्गेनाइजेशन पूछे तो याद रख सकते हैं, ठीक है। एक छोटी सी बात और याद रखना, मेंबर आप लोगों से पूछे जा सकते हैं, इसके अंदर आज के डेट में 23 मेंबर हैं, ठीक है, तो 23 मेंबर हैं और इसी के साथ में 11 आप लोगों को यहाँ पर इसके डायलॉग पार्टनर आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये याद रख सकते हैं, डायलॉग पार्टनर में आप लोग जैसे चाइना हो गया, इजिप्ट हो गया, फ्रांस हो गया, तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में तो कनेक्ट रहने की कोशिश करेगा, दूर तो कोई रहने से रहा। तो यहाँ पर कैसे हम लोग इंडियन ओशन को इफेक्टिवली यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। ये भी एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा ninth G twenty parliamentary speaker summit जो है उसको इनोग्रेट किया गया। देखो जी ट्वेंटी की अध्यक्षता जो है वो आप लोगों को इंडिया के अंदर में देखने को मिलती थी, ठीक है। अभी वो अध्यक्षता जो है वो ट्रांसफर हो चुकी है किस देश के पास में, ये आप लोगों को बताना है। पर ट्रायोका का मेंबर हम लोग अब भी हैं। ट्रायोका के अंदर में तीन देश देखने को मिलते हैं, जहां पर मीटिंग हो चुकी है, जहां पर मीटिंग हो रही है और जहां पर मीटिंग होने वाली है। तो ये ट्रायोका भी मैंने कई बार आप लोगों को बताया, तो देखता हूं आप में से कौन बताता है। हम लोगों ने जो थीम रखी थी यहां पर basically one earth one family और वन जो फ्यूचर है, ये इसकी थीम आप लोगों को यहां पर देखने को मिली थी, ठीक है। तो क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। इसी के साथ में जो यहां पर ये आप लोगों को पी ट्वेंटी के बारे में बात करें तो इसमें parliamentary for one earth one family one future, ये याद रखना आप लोगों से पूछा जा सकता है डायरेक्टली क्वेश्चन भी, तो इसलिए कंफ्यूजन आप लोगों को इसको लेकर नहीं है, कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, ठीक है। तो बेसिक है, इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। ये स्टार्ट किया गया था जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के टाइम पर, जब यहां पर कनाडा के अंदर में प्रेसिडेंसी थी 2010 में, तब से कॉन्टिन्यूअस ये प्रथा चली हुई आ रही है। जी ट्वेंटी के बारे में मैंने पहले भी आप लोगों को बताया, इसके अंदर में जी ट्वेंटी आप लोग इसको अभी भी बोल रहे हैं, मुझे लग रहा है कि जी ट्वेंटी वन कर देना चाहिए, पर लेकिन कर नहीं रहे क्योंकि अफ्रीकन यूनियन जो है वो अब इसका पार्ट बन चुका है, ठीक है। 85% ग्लोबल जीडीपी और टू बाई थर्ड वर्ल्ड की पॉपुलेशन इसी के अंदर में आती है यहाँ पर, ये चीज आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर इंडोनेशिया में 2022 में थी, ठीक है, इंडिया के अंदर में 2023 में थी, ब्राजील में 2024 में आप लोगों को देखने को मिल रही है। अब नेक्स्ट देश कौन सा होगा उसका नाम भी आप लोगों को बताना है, क्योंकि जी ट्वेंटी हल्के में मत लेना, क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में पूछा जा चुका है, जी ट्वेंटी से भी याद होगा आप लोगों को अगर प्रीलिम्स के क्वेश्चन पेपर आप लोगों ने उठाकर देखे होंगे, यस या फिर नो, तो इसलिए हल्के में मत लेना, ठीक है ना। दोस्तों आप लोगों को पता है रसिया और यूक्रेन के बीच में लड़ाई चल रही है, ये काफी लंबे समय से। ये जो पर्टिकुलर मुद्दा है यहाँ पर उसी से रिलेटेड है और पहले भी न्यूज में था, फिर से बार बार न्यूज में आ रहा है। एक पर्टिकुलर ये एग्रीमेंट है या कन्वेंशन आप लोग बोल सकते हो जिसका नाम है मॉन्ट्रेक्स कन्वेंशन। ये मॉन्ट्रेक्स कन्वेंशन जो है यहाँ पर एक देश है जिसका नाम है तुर्की, तुर्की को पावर देता है कि बोस्फोरस स्ट्रेट और इसी के साथ में डार्डिनल स्ट्रेट जो है यहां से जो वॉरशिप या फिर कोई भी हथियारबंद ऐसा कोई जहाज जाता है तो उसको रेगुलेट कर सके, इसकी पावर तुर्की के हाथ में यहां पर दे रखी है इस पर्टिकुलर कन्वेंशन ने, जो कि 1936 में साइन किया गया था। तो अभी यहां पर तुर्की ने इंपोज कर दिए रिस्ट्रिक्शन कि कोई भी वॉरशिप वगैरह जो है इसके अंदर में अलाउ नहीं किया जाएगा, तो इसके चलते यहां पर ये न्यूज में आ गया। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताता हूं, ये तो एक अलग चीज होगी।
अब ब्लैक सी जो है, ब्लैक सी से अगर आप लोगों को सी ऑफ मरमरा के अंदर में जाना है तो आप लोगों को यहां पर बोस्फोरस स्टेट से जाना पड़ेगा। और सी ऑफ मरमरा से अगर आप लोगों को एजिनियन सी में जाना है तो आप लोगों को यहां पर डार्डिनल स्टेट से जाना पड़ेगा। और फिर यहां से पहुंचते हुए आप लोग कहां पहुंच जाओगे, आप लोग पहुंच जाओगे यहां पर मेडिटेरेनियन सी के अंदर में। और ये क्वेश्चन कई बार पूछे जा चुके हैं कि ब्लैक सी को मरमरा सी, मरमरा सी को एजिनियन सी, तो कौन कौन से स्टेट जो है वो कनेक्ट करते हैं। तो इसलिए एक मैप बेस्ड क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्ट यहां से पूछा जा सकता है। ये एक छोटा सा क्वेश्चन है जो आप लोग याद रखिएगा। तुर्की के हाथ में पावर क्यों है ये? क्योंकि जो इस्तानबुल वाला एरिया है उसका जो पर्टिकुलर ये वाला पोर्शन हो गया जिसको मैं ग्रीन कर रहा हूं यहां पर, ये आप लोगों को तुर्की का यूरोप में देखने को मिलेगा और ये वाला पोर्शन एशिया में है। तो ये तुर्की का ही बेसिकली एरिया है यहाँ पर, तो इसलिए तुर्की के हाथ में पावर है। कल को कुछ दिक्कत होगी, लड़ाई बम फूटेंगे तो तुर्की को नुकसान देखने को मिलेगा। तो एक तो ये बात याद रखिएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी कि तुर्की एक यूरेशियन कंट्री है, जैसे रसिया है, ठीक है, रसिया यूरोप में भी है और एशिया में भी है, तो इसको यूरेशियन कंट्री आप लोग बोलते हो, ठीक है। तो ये फैक्ट और भी आप लोग याद रख सकते हैं, तो कंफ्यूजन आना कतई नहीं है। ओके दोस्तों, हम लोग यहां पर बात करेंगे हेल्थ इज वेल्थ के बारे में, यानी कि हेल्थ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोग के बनते हुए नजर आते हैं। तो क्या-क्या टॉपिक है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। स्टार लगाने वाली न्यूज है क्योंकि किसी भी दवाई को बनाने में बिलियंस ऑफ रुपीस खर्च होते हैं और कई बार तो 10, 15, 20, 30 सालों तक लग जाते हैं। अगर मार्केट में कोई नई मेडिसिन आती है तो इसका मतलब है कि बहुत ही जद्दोजहद उसके पीछे किए गए हैं। अभी यहां पर ऑक्सफोर्ड और सीरम इंस्टीट्यूट जो कि इंडिया का है, उन्होंने मिलके मलेरिया की वैक्सीन यहां पर बनाई थी और डब्ल्यू एच ओ ने वो वैक्सीन जो है वो लगाने के लिए लोगों के लिए रिकमेंड भी कर दी। कौन कौन से देश में? ये है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट जहां पर काफी लार्ज स्केल पर मलेरिया की बीमारी दिखती है। इसमें घाना है, इसके अंदर में नाइजीरिया है और इसके अंदर में आप लोगों को बुर्किना फासो देखने को मिलेगा। तो इन देशों के अंदर में इस दवाई को लगाने के लिए अलाउ कर दिया, तो इसके चलते यहां पर ये न्यूज में आ गई। अब इस दवाई के बारे में थोड़ा सा आप लोग याद रखिएगा, पर उससे पहले ये बताइए वर्ल्ड मलेरिया डे जो है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है। दवाई का नाम जो है अभी आप लोगों को पता है नई नई बनी है, तो आर टू वन बेसिकली इसी के साथ में इसको मैट्रिक्स या फिर एम मेडिसिन के नाम से भी इसको या एम वैक्सीन के नाम से जानते हैं, ठीक है, क्योंकि एक तरीका वैक्सीनेशन है। वैक्सीनेशन क्या होता है और मले आप लोगों को ये पहले भी हालांकि बता चुका हूं, फिर से एक बार आप लोगों को बता देता हूं। जैसे कोई इंसान बीमार हो जाता है तो उसको हम लोग मेडिसिन देते हैं, तो मेडिसिन का काम है कि बीमारी को ठीक करना, पर वैक्सीनेशन का काम क्या है कि बीमार नहीं हुआ इंसान, हो सकता है फ्यूचर में बीमार हो, तो यहां पर यह पहले से ही दी जाती है, तो प्रिवेंशन का काम करती है, बीमारी को प्रिवेंट करती है, यानी कि रोकती है एक तरीके से। तो इसलिए कहते हैं कि prevention is better than cure, prevention is better than cure, यानी कि बीमार होने से पहले ही अपने आप को जो है थोड़ा सा सही रखो, वरना बाद में क्योर यानी कि इलाज करवाना पड़ेगा। तो इसलिए vaccination is better than medicine आप लोग यहां पर बोल सकते हो, ठीक है। तो ये बहुत ही बेसिक सा एक तरीके से फंडा है, इसलिए वैक्सीन के टीके लगाए जाते हैं छोटे छोटे बच्चों को ताकि आगे चलकर दिक्कत नहीं देखने को मिले।
और मलेरिया तो एक ऐसी बीमारी है हमारे देश के अंदर में भी जो कि पब्लिक हेल्थ एक हजार्ड की तरीके से देखी जाती है। 1.7% ग्लोबल मलेरिया केस, 1.2% ग्लोबल मलेरिया डेथ हमारे देश में देखने को मिलती है। मॉस्किटो बोर्न बीमारी है यहाँ पर, प्लाज्मोडियम जो प्रोटोजोआ है ये मच्छर के थ्रू फैलाई जाती है और अफ्रीका और एशिया के अंदर में और इसी के साथ में साउथ अमेरिका में काफी लार्ज स्केल पर एक ऐसी बीमारी जो कि क्यूरेबल है। डब्ल्यू एच ओ के भी इनिशिएटिव है दुनिया भर के, जैसे ई ट्वेंटी फाइव इनिशिएटिव हो गया, डब्ल्यू एच ओ का टेक्निकल स्ट्रेटेजिक मलेरिया जो यहाँ पर एक प्रोग्राम है जो कि 2016 से लेकर 30 तक का है। हमारे देश के अंदर में 5 ईयर स्ट्रेटजी है मलेरिया को लेकर, हाई बर्डन हाई इंपैक्ट के इनिशिएटिव है यहाँ पर, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लॉन्ग लास्टिंग जो यहाँ पर एक तरीके से इंसेक्टिसाइडल जो नेट्स होते हैं ना, मच्छरदानी वगैरह एक तरीके से, उनके बारे में बातें की जाती है और इसी के साथ में छिड़काव के बारे में बात की जाती है। तो बहुत सारी ऐसी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी मलेरिया को ठिकाने लगाने के लिए। पर मच्छर जो है वो गाना गा गाकर आप लोगों को मजे मजे में बीमारी देकर जाता है, ठीक है। <laughs> तो खतरनाक बीमारी है, मजाक अपनी जगह पर लेकिन जान लेती है लोगों की, ये आप लोगों को पता है। तो बेसिक है, याद रखिएगा, डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव कर दिया है तो इसके चलते ये न्यूज में आ गई है मेडिसिन। फिर से मैंने मेडिसिन बोल दिया, वैक्सीन, ठीक है, तो वैक्सीन याद रखिए आप। यहां पर बात करते हैं किसके बारे में, यह pharmacopoeia discussion group. Pharmacopoeia discussion group जो है बेसिकली फार्मा इंडस्ट्री से बात कर सकते हैं। इंडियन फार्माकोपिया कमीशन जो है वो मेंबर बन गया है यहां पर किसका, फार्माकोपिया कमीशन का। इसका मतलब क्या हो गया, इंडियन फार्माकोपिया जो कमीशन है ये एक लोकल बॉडी है और फार्माकोपिया जो बेसिक कोपियल बेसिकली डिस्कशन ग्रुप है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा एक इंटरनेशनल बॉडी जो कि 1989 में बनाई गई थी। 2001 में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यहां पर इसको एज ए वो ऑब्जर्वर के तौर पर आप लोग देखते हैं और यहां पर ये ट्वाइस मिलते हैं कि कैसे कैसे चीजों को लेकर चलना है। हमारे देश में भी ऐसा इंस्टीट्यूट है जो कि ministry of health and family welfare के अंडर में आता है कि जो ड्रग्स हैं, जो दवाइयां हैं, उनका स्टैंडर्ड मेंटेन रखने का काम इनके द्वारा किया जाता है कि ऐसा ना हो कि मार्केट में सब स्टैंडर्ड सब स्टैंडर्ड दवाइयां आ गई, यानी कि उनका खाने के बाद भी इंसान का जो है वो उसको फायदा नहीं हो रहा है, तो ऐसी दवाइयां जो इंसान को बर्बाद करती हुई नजर आती हैं, तो उसके चलते आप लोगों को यहां पर यह फंडा देखने को मिलेगा। तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कई बार आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो अगर माइंड में क्लैरिटी होगी तो आप लोग चीजों को अंडरस्टैंड कर पाएंगे। और जिस किसी इंटरनेशनल बॉडी के हम लोग पार्ट बनते हैं तो उसको छोड़ना नहीं है, उसको तो हमेशा आप लोगों को याद रखना है क्योंकि वहां से तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के देखने को मिलते हैं, ठीक है। हेल्थ से रिलेटेड एक छोटी सी न्यूज आप लोगों को देखने को मिलेगी। डब्ल्यू एच ओ ने rank Egypt first country to achieve the path to eliminate the hepatitis C. Hepatitis C को एलिमिनेट करने वाले पाथ पर चलने वाली सबसे फर्स्ट कंट्री का जो उदाहरण एक तरीके से एक एप्रिसिएशन यहां पर डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इजिप्ट को दिया गया है। हेपेटाइटिस सी डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछेंगे कैसी बीमारी है, ये एक वायरल बीमारी है, ये किसको इंपैक्ट करती है, तो ये हमारी बॉडी के लीवर को इंपैक्ट करती है। शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों तरीके की इलनेस से आप लोगों को देखने को मिलेगी और ये लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज भी है। खतरनाक चीज ये है कि एक इंसान से दूसरे इंसान में पहुंच सकती है, वायरल है तो नॉर्मल सी बात है, तो यहां पर ये कॉन्टैक्ट से यहां पर एक दूसरे में जा सकती है अगर उनका फ्लूइड यानी कि ब्लड वगैरह उनका कॉन्टैक्ट होता है, ट्रांसमिट होता हुआ नजर आता है। ये यहां पर डब्ल्यू एच ओ के द्वारा यहां पर इसके ऊपर फोकस किया जाता है कि ये ईस्टर्न मेडिटेरेनियन रीजन और यूरोपियन रीजन के अंदर भी आप लोगों को काफी लार्ज स्केल पर देखने को मिलती है।
तो बीमारी के बारे में कई बार क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं कि ये बीमारी कैसी है, वायरल है, बैक्टीरियल है, कहां पर इन्फेक्ट करती है बॉडी के, तो लीवर को इन्फेक्ट करती है। तो इसके चलते क्वेश्चन बने तो कंफ्यूजन आना कतई नहीं है। तो इजिप्ट के ऊपर फोकस गया WHO का इस बीमारी को लेकर। एक इंपॉर्टेंट बात आप लोग यहां पर याद रखना, आप लोगों को मैंने संविधान के अंदर में जब हम लोग पॉलिटी पढ़ते हैं तो मैंने आप लोगों को वहां पर पढ़ाया कि सातवें शेड्यूल के अंदर में तीन लिस्ट होती हैं। एक को बोलते हैं यूनियन लिस्ट, एक को बोलते हैं स्टेट लिस्ट और एक को बोलते हैं कॉन्करेंट लिस्ट। अगर कोई सब्जेक्ट इनके अंदर भी नहीं आता है तो उसको बोलते हैं रेजिड्यू सब्जेक्ट। वो रेजिड्यू लिस्ट जो है वो सेंटर के अंडर में देखने को मिलती है। ऐसे ही यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कई सारी ऐसी बीमारी होती है जो कि कहीं पर भी जिनको कवर नहीं किया गया है, तो उनको बेसिकली बोला जा रहा है कि उनको कवर किया जाए नेशनल पॉलिसी के अंदर में। अभी हमारे देश के अंदर में यहां पर ये नीमन पिक डिजीज देखने को मिली, जिसको एनपीडी के नाम से भी आप लोग जान सकते हैं। ये एक तरीके की जेनेटिक डिसऑर्डर है जो कि काफी लार्ज स्केल पर मेटाबॉलिज्म को जो इन्फेक्ट करने वाली बीमारी है और बच्चों को काफी लार्ज स्केल पर जब ये कभी-कभी देखने को मिलती है तो उनकी जिंदगी बर्बाद होती है। कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है यहां पर किसी भी तरीके का, और यहां पर एक तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा जब कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है यहाँ पर टाइप ए या टाइप बी या फिर एक तरह सिम्टम्स जो हैं यहाँ पर जब निकल कर आते हैं तो फिर लोग जो है जब परेशान होते हैं तो फिर यहाँ पर इन बीमारियों को ठीक करने के करोड़ों रुपए लगते हैं, क्योंकि इनका कोई इलाज ही नहीं है यहाँ पर। अगर कोई इंजेक्शन है तो कोई एक आधा इंजेक्शन है, तो इसलिए कई बार बोला जाता है कि सरकार ऐसी डिजीज के लिए यहाँ पर सपोर्ट करे अगर कोई ऐसी बीमारी यहाँ पर देखने को मिलती है जो कि एक ऐसी डिजीज है जिसको रेयर डिजीज की कैटेगरी में रखा गया है, तो नेशनल पॉलिसी के अंदर में उसको इंक्लूड करना चाहिए, क्योंकि कोई नॉर्मल परिवार उसके साथ में उसको हैंडल नहीं कर सकता है। सोचो अगर कोई पर्टिकुलर बीमारी ऐसी है कि उसका इंजेक्शन 3 करोड़ का आ रहा है, आप लोग सोच के देखो, आप लोग अगर गजेटेड ऑफिसर भी बन जाओगे ना तो अभी पूरी जिंदगी में जो है आप लोग जो है मुश्किल से अगर घपलेबाजी नहीं करोगे <laughs> घपलेबाजी अगर नहीं करोगे तो भी आप लोग जाकर जो है लगभग 2.5 से 3 करोड़ रुपए पूरी जिंदगी में आप लोग कमा पाओगे। तो इससे आप लोग अंदाजा लगाओ एक नॉर्मल इंसान जो है वो क्या करेगा, तो काफी ज्यादा खतरनाक सिचुएशन देखने को मिलती है। तो इसको यहां पर न्यूज में है तो याद रखिएगा एनपीडी डिजीज के बारे में। हमारे देश में फर्स्ट केस अभी यहां पर 2 रेयर डिजीज का देखने को मिला, जिसके चलते यहां पर यह न्यूज में आ गया है। कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट है यहां पर हम लोग बात करेंगे एग्रीकल्चर के बारे में, जो इंपॉर्टेंट न्यूज है उसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। दोस्तों स्टार लगा लेना क्योंकि जीआई टैग से कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, जिसको आप लोग भौगोलिक संकेतक बोलते हो, इंग्लिश में जियोग्राफिकल इंडिकेशन बोलते हो। कैश्यू क्या होता है? ये होता है बेसिकली काजू। तो यहां पर इसके लिए अभी बात की गई है गोवा के अंदर जीआई टैग के बारे में, और ये काफी बड़ा एक सोर्स है गोवा के अंदर में, जो कि यहां पर एक कंट्रीब्यूटर है इकोनॉमी के अंदर में गोवा की। तो इसके चलते यहां पर कैसे कैसे चीजें हैं इसके बारे में हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। तो कैश्यू जो है वो फेमस नट है, काफी ज्यादा वर्ल्ड वाइड इसको रिकॉग्नाइज किया जाता है, टेस्ट में काफी अच्छा है। मुझे काजू कतली जो है वो पर्सनली काफी अच्छी लगती है, ज्यादा मीठी नहीं होती है।
पर फिर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। एक बहुत ही एक अच्छे लेवल पर आप लोग उसको टेस्ट कर सकते हैं, मतलब पर्सनली आप लोग एक तरीके से देख सकते हैं कि कितना टेस्टी, कितना एक तरीके से लगता है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप लोग भी खा लो, ठीक है, मैं एक बात बता रहा हूं बस। कैस्यू जो है ये नेटिव कहां पर है? ये ब्राजील, लैटिन अमेरिका के अंदर में है, पर हमारे देश के अंदर में यहां पर ये इंट्रोड्यूस किए गए गोवा में पुर्तगीज के द्वारा। सिक्सटीन्थ सेंचुरी में लगभग आप लोग बोल सकते हैं इनको इंट्रोड्यूस किया गया। फर्स्ट कैस्यू फैक्ट्री गोवा में आई यहां पर। गोवा में कब आई? 1926 के अंदर में। तो ये हिस्ट्री में आप लोगों को बता रहा हूं कैस्यू यानी कि काजी के बारे में। ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में उगाई जाने वाली एक फसल है जिसकी टेम्परेचर 25 से लेकर 30 डिग्री तक रिक्वायरमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा। एनुअल रेनफॉल जो है 1000 से लेकर 1500 मिलीमीटर और इंडिया वर्ल्ड में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर लगभग 20% ग्लोबल काजू हमारे ही देश में उगाए जाते हैं। Maharashtra largest producer follow by Andhra Pradesh और उड़ीसा। और ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये कहां पर होता है? ऑन the poor और रॉकी जो सोइल है उसमें आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। डायरेक्ट क्वेश्चन जो पूछा जा सकता है उसके बारे में याद रखना, सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में, फिर आंध्र प्रदेश में, फिर उड़ीसा में। पर लेकिन जीआई टैग कहां पर मिला है? जीआई टैग मिला है यहां पर किसके अंदर में? ये बात की जा रही है गोवा के अंदर में। तो इसके चलते क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो महाराष्ट्र वन पर है, आंध्र प्रदेश दो सौ, उड़ीसा तीसरे पर, कर्नाटका चौथे पर, तमिलनाडु, फिर केरला, फिर छत्तीसगढ़, फिर वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र और गुजरात दसवें नंबर पर देखने को मिलेगा। यानी कि कल को चलकर अगर क्वेश्चन आप लोगों से पूछ ले कि कैस्यू जो है, काजू जो है उसमें दे दे राजस्थान के अंदर में या फिर पंजाब के अंदर में या फिर यूपी के अंदर में देखने को मिलता है, तो वो आप लोगों का काट रहा है, बेसिकली उल्लू बना रहा है वहां पर एग्जामिनर, क्योंकि साउथ इंडिया में देखने को मिलता है। और UPSC नॉर्मली कैसी स्टेटमेंट देती है कि कैस्यू की जो फसल है, जो एग्रीकल्चर है, वो नॉर्मली नॉर्थ रीजन में देखने को मिलती है, ठीक है, ऐसा स्टेटमेंट दे देगा, ठीक है, या फिर साउथ रीजन में देखने को मिलती है, तो ऐसी स्टेटमेंट देगा। तो अगर आप लोगों को पता होगा तो कंफ्यूजन नहीं होगा, तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। एक और न्यूज है यहां पर, बेसिकली बात की जा रही है किसके बारे में, कस्तूरी कॉटन भारत के बारे में। कस्तूरी कॉटन भारत, कॉटन हमारे देश में काफी लार्ज स्केल पर प्रोड्यूस किया जाता है। इवन अगर आप लोग यहां पर मैप देख रहे हो तो हमारे देश में खासकर जो वेस्टर्न वाला रीजन है उसमें काफी लार्ज स्केल पर आप लोगों को ऐसा एरिया देखने को मिलेगा जहां पर यह फसल उगाई जाती है, जो कि खरीफ की फसल देखने को मिलेगी। और खासकर कॉटन एक ऐसी फसल है जहां पर ज्यादा पानी की रिक्वायरमेंट आप लोगों को नॉर्मली नहीं देखने को मिलती है, ठीक है। 50 से लेकर 100 तक की रेनफॉल यहां पर जरूरत है। इसके लिए जो मिट्टी है वो काफी इंपॉर्टेंट है। ब्लैक सोइल का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जिसको रिगुर सोइल के नाम से भी आप लोग जानते हैं, तो वहां पर यह नजर आता है। कॉटन का जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है वर्ल्ड में वो हम हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है, याद रखना। सबसे बड़े प्रोड्यूसर हम हैं, फिर चाइना है और फिर यूएसए है, तो ये समझ सकते हैं। ये तो बता दिया सर स्टेट सबसे ज्यादा कौन सा है, अगर बात करूं तो याद रखना स्टेट में सबसे ज्यादा गुजरात में होता है, दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र में होता है, तीसरे नंबर पर तेलंगाना, फिर आंध्र प्रदेश और फिर आप लोगों को देख, फिर बेसिकली आंध्र प्रदेश और फिर राजस्थान और फिर आंध्र प्रदेश, ठीक है। मतलब क्या है, गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना, राजस्थान और आंध्र प्रदेश। तो ये इंपॉर्टेंट बात आप लोग एटलीस्ट कम से कम यहां पर याद रखना। बाकी अलग अलग तरीके से इसको क्लासिफाई किया जाता है, कहां कहां पर कौन सा पाया जाता है, ये हल्की सी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा दी आप लोगों को, तो डाउट मत रखना इसके लिए।
पर लेकिन यहां पर यह याद रखना कि कहीं ना कहीं हम लोग दुनिया में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं और इसके लिए एक वेबसाइट कस्तूरी कॉटन भारत जो है वो स्टार्ट की गई है मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं, ठीक है। इन्वायरमेंट और वाइल्ड लाइफ के बारे में अगर बात करते हैं तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। कैसे, अभी बताता हूं दोस्तों। हमारे देश के अंदर में खासकर जब सर्दी का मौसम आता है तो दिल्ली जो है वो पोल्यूशन की एक तरीके से बाढ़ में, एक लपेट में, चपेट में, कुछ भी बोल लो आप लोग, आ जाता है। तो दुनिया भर के इनिशिएटिव है यहाँ पर। तो अभी यहाँ पर ऐसा ही कुछ हुआ था, जब यहाँ पर पोल्यूशन देखने को मिला था तो यहाँ पर अलग अलग तरीके के इनिशिएटिव स्टार्ट किए गए। तो ये सारे इनिशिएटिव मैंने एक जगह प्रोवाइड करा दिए हैं। अगर एयर पोल्यूशन के बारे में या कुछ पोल्यूशन के बारे में लिखने के लिए आए तो याद रख सकते हैं, इसमें सफर भी आप लोगों को देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो सारी चीजें हैं यहाँ पर। और बाकी एयर क्वालिटी जो स्टैंडर्ड है उसका इंडेक्स भी हमारे देश के अंदर में तैयार किया जाता है सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा। ये क्वेश्चन स्टेट पीसीएस के अंदर में पूछा गया। तो यहां पर जीरो से लेकर पचास तक का गुड माना जाता है, ठीक है। पचास इक्यावन से लेके जो यहां पर दूसरा पेन लेते हैं, कोई सा भी ले लो, कलर तो सारे कोई ना कोई ढक जाएगा। <laughs> गुड माना जाता है यहाँ पर इक्यावन से लेके सौ तक का सेटिस्फैक्टरी रहता है। फिर मॉडरेट आता है एक सौ एक से लेके दो सौ तक का, और दो सौ एक से लेके तीन सौ तक का पुअर, तीन सौ एक से लेके चार सौ तक का वेरी पुअर, और चार सौ एक से लेके पांच सौ तक का सीवियर कैटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलता है। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। बाकी सफर पे अगर आप लोगों को निकलना है तो ये स्लाइड मैं आप लोगों को बहुत बार दिखा चुका हूं, फिर से इसको डिस्कस करने का कोई मतलब है नहीं, देख लेना इसको एक बार। बस ये याद रखना कि डेवलप किया गया था आईआईटीएम पुणे के द्वारा, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रॉपिकल जो यहाँ पर मेट्रोलॉजी है, और ये इंप्लीमेंट किया जाता है आईएमडी के द्वारा, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा। तो इनमें दोनों में डिफरेंस रखना क्योंकि यहां से क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस जो है वो यहां पर उसके अंडर आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये सारा काम के काम किया जाता है बेसिकली। चिल्का लेक एक काफी फेमस लेक है जहां पर माइग्रेटरी बर्ड अक्सर आती हुई नजर आती हैं। तो अगर आप लोग उड़ीसा से आते हैं तो चिल्का लेक के बारे में जरूर याद रखिएगा। एक ब्लैकिश वाटर लेक आप लोगों को देखने को मिलेगी जो कि कनेक्टेड है दया रिवर के साथ में, ठीक है। तो छिलके पर दया कर दी बेसिकली, ये इसलिए रामसर साइट बन गई, ठीक है। राम जी ने छिलके पर दया कर दी। <laughs> तो यहाँ पर यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। 1981 में यहाँ पर जो चिल्का लेक है उसको डिजिग्नेशन किया गया first Indian wetland to international जो रामसर कन्वेंशन के तहत में। और ये एशिया की लार्जेस्ट और वर्ल्ड की second largest blackish water lake देखने को मिलेगी। लेगून भी है यहाँ पर, इसी के साथ में एक पर्टिकुलर रीफ है जिसका नाम याद रखते हैं, इसको बोलते हैं New Caledonian basically barrier reef. तो ये यहां पर आप लोगों को समझ में आना चाहिए इसके बारे में भी। कई बार ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से पास्ट में पूछे गए हैं, तो कंफ्यूजन आना कतई नहीं है, ठीक है। तमिलनाडु सरकार के द्वारा एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया जिसका नाम है प्रोजेक्ट नीलगिरी थार। तो ये लॉन्च किया गया तमिलनाडु सरकार के द्वारा। पहले तो आप लोग यही याद रखना कि प्रोजेक्ट नीलगिरी थार जो है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो ये नीलगिरी थार है ये क्या है, सदर्न इंडिया में पाया जाने वाला एक इस तरीके का जानवर है, बकरी टाइप का आप लोगों को देखने को मिलता है। ट्वेल्व स्पीसीज इसकी इंडिया के अंदर में पाई जाती है, वेस्टर्न घाट में इंडेंजर्ड की कैटेगरी में है और ये तमिलनाडु का स्टेट एनिमल भी है, तो इसलिए यहां से इनके द्वारा स्कीम निकल कर आती है। तो आप लोग समझ सकते हैं 25 करोड़ रुपए देकर यहां पर इसको लॉन्च किया गया प्रोजेक्ट को।
अगर बात करें कन्वेंशन के बारे में तो आईयूसीएन में इसको इंडेंजर्ड में रखा गया है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन में इसको बेसिकली शेड्यूल वन में प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराई गई है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट होता है, यानी कि अच्छे से प्रोटेक्ट करने की बात इसको की जा रही है। तो ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो याद रखेगा। तमिलनाडु के बारे में अगर कोई पूछे तो कंफ्यूजन आना नहीं है। जंगल में आग लगना बड़ा ही कॉमन सा पैटर्न आप लोगों को देखने को मिलता है और हमारे देश में भी बड़ी ही जल्दी ये चीजें देखने को मिलती रहती हैं आप लोगों को। तो इंडिया यहाँ पर होस्ट के यहाँ पर यूनाइटेड नेशन फोरम जो भी है फोरम बेसिकली यहाँ पर फॉरेस्ट के बारे में, जो कि फायर के बारे में बात करते हैं और फॉरेस्ट सर्टिफिकेशन के बारे में। तो यूनाइटेड नेशन फोरम जो यहाँ पर ऑन फॉरेस्ट है, जिसको यूएनएफएफ आप वो लोग बोलते हो, ये आज की नहीं है, काफी पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि 2000 में स्टेब्लिश किया गया था। यूनाइटेड जो यहाँ पर nation economic and social council of United Nation, जिसको ECOSEO बोलते हो आप लोग यहाँ पर, ठीक है, ECOSOC। तो इसका हेडक्वार्टर आप लोग को न्यूयॉर्क यूएसए में देखने को मिलेगा और India one of the founding member है, इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है यहाँ पर ये, ठीक है। कंट्री लेड इनिशिएटिव होते हैं कि हर कंट्री के अपने अपने लेवल पर इनिशिएटिव लेने हैं, फिर उनको इंप्लीमेंट किया जाता है ताकि जो भी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आग लगती है उसको रोका जा सके। अमेजन के फॉरेस्ट में दुनिया भर की आग लगती है, कई बार लोकल लोग आग लगा देते हैं ताकि पेड़ जल जाए तो वहां पर एग्रीकल्चर कर सके, क्योंकि आप लोगों को पता है झूम कल्टीवेशन जो है बड़ी फेमस होती है ट्राइबल कम्युनिटी के अंदर में, तो उसकी वजह से भी कई बार आग लगती है, कई बार जानबूझकर आग लगाई जाती है लकड़ी को बेचने के लिए। तो बहुत सारी चीजें हैं, तो अपने लेवल पर काम करें और इसका सोल्यूशन निकालें। तो यहां पर इसलिए ये भी आप लोगों से इंटरेस्टिंग न्यूज हो सकती है। बात करते हैं दोस्तों साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में। एक काफी इंपॉर्टेंट एरिया है ये, जिससे साइंस एंड टेक के डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं, पर लेकिन वही है कि एक आधा मिशन आता है महीने भर में कोई, तो इस तरीके से आप लोगों को हल्का सा आइडिया होना चाहिए उसी के बारे में, या फिर एक ओवरव्यू पता होना चाहिए। अभी हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा यह बोला गया कि 2035 तक का इसरो के गोल क्या क्या है उसके बारे में बात की। इंडिया का जो मून मिशन है वो तो आप लोगों ने देखा, शानदार तरीके से हमारी परफॉर्मेंस रही, पर मून पर आदमी भेजने की बात की गई 2040 में। तो क्या क्या बातें हैं आप लोगों को पता है। आदित्य एल वन मिशन हमारा सूरज के लिए देखने को मिल रहा है, चांद के लिए चंद्रयान, मंगल के लिए आप लोगों को मोम मिशन देखने को मिलता है। मोम की फुल फॉर्म क्या है? गगनयान मिशन जो है यहाँ पर ये स्पेस फ्लाइट के बारे में बात की जा रही है। भारतीय अंतरिक्ष स्पेस स्टेशन के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। चांद पर अपने लोगों को भेजने की बात की जा रही है और वीनस मिशन के लिए भी हम लोग प्रिपेयर हो रहे हैं। तो इसरो ने काफी बड़े बड़े टारगेट बना रखे हैं। आप लोग भी जिंदगी में कुछ टारगेट बनाओ ताकि उनको अचीव करें तो लगे कि इंसान ने जिंदगी जो है वो पलट के रख दी। तो कुछ ना कुछ ऐसा शिफ्ट जिंदगी में आना चाहिए, है कि नहीं? तो क्या टारगेट है आप लोगों के लिए आने वाले टाइम में जरूर बताना, ताकि उनको ढंग से फोकस भी करके चलो तो अच्छा लगे कि हाँ यार कुछ तो अचीव किया है। नेक्स्ट यहां पर नासा का प्रोजेक्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। नासा कोशिश कर रहा है कि डीपली घुस जाए जाकर मिल्की वे के अंदर में, यानी कि जो हमारी गैलेक्सी है उसके लिए नासा का प्रोजेक्ट है, इसका नाम रखा है Nancy Grace Roman space telescope. इसके थ्रू यहां पर ये एक ऑब्जर्वेटरी है, इसमें लॉन्च की जाएगी 26 में। तो आप लोग देखकर जगो कि आप लोगों को एडवांस में तैयारी करा रहा हूं आने वाले के एग्जाम के लिए, जो आगे फ्यूचर में एग्जाम देंगे तो उनके लिए आप लोग सोच सकते हो।
कि आगे भी ये मिशन आप लोगों को कई सालों तक न्यूज में देखने को मिलेगा, क्योंकि तब तो लॉन्च किया जा रहा है, समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर। तो मिशन का जो प्रोजेक्टेड जो यहाँ पर देखने को मिलेगा ये बेसिकली काम किया जा रहा है, तो लास्ट फोर फाइव ईयर तक यहाँ पर ये चलने वाला है। मिशन मॉनिटर करेगा बहुत सारे मिलियंस ऑफ स्टार और यहाँ पर उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराएगा। इसमें ऑलरेडी कई सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। कोशिश की जाती है कि हम लोग कैसे इसको अंडरस्टैंड करें। एक आप लोगों को एक आप लोगों को बार्ड स्पायरल टाइप का आप लोगों को गैलेक्सी का पैटर्न देखने को मिलेगा। 13.6 बिलियन ईयर ये काउंट करें तो आप लोगों को यहां पर इसकी एज नजर आएगी। और इसी के साथ में one lakh light year across the size यहां पर ये फैली हुई गैलेक्सी है हमारी। तो उसके बारे में जानने की इच्छा रहती है लोगों की, खासकर जो लोग जो हैं जो अंतरिक्ष में इंटरेस्ट रखते हैं स्पेस में, तो उनके लिए ये काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। और पता भी चलना चाहिए कि आखिर चल क्या रहा है आसपास वाले रीजन में। मैक्सिमम लोग को तो यही नहीं पता चलता है कि दिन में क्या चल रहा है, दिन कहाँ खत्म हो गया। और कुछ लोग ऐसे हैं कि पता नहीं कहाँ कहाँ जाकर घुस रहे हैं। तो अपना अपना इंटरेस्ट है भाई। ये एक स्टार लगाने वाला क्वेश्चन हो सकता है। आप लोगों को पता है नासा के साथ में मिलकर अलग अलग लोकल स्पेस एजेंसी काम करती है, पर हमारे इसरो के लिए अब तक कोई ऐसी चीजें हुआ नहीं करती थी। पर अभी हमारा इसरो भी जो है वो लोकल लोगों को सपोर्ट कर रहा है ताकि इस फील्ड में लोग आ सके। स्काई रूट ऐसा ही एक इनिशिएटिव देखने को मिलेगा जिसमें विक्रम वन रॉकेट लॉन्च किया गया यहां पर स्काई रूट एक कंपनी के द्वारा। विक्रम वन रॉकेट इसका नाम यहां पर रखा गया, जो फादर ऑफ जो इंडियन स्पेस प्रोग्राम है उनके नाम पर रखा गया। लो अर्थ ऑर्बिट में यहां पर ये आप लोग को चक्कर लगाता हुआ यहां पर बेसिकली नजर आएगा, ठीक है। तो ये आप लोग यहां से समझ सकते हैं, क्वेश्चन बने, हल्का सा आइडिया आप लोग रखिएगा। जो ये लॉन्च किया गया ये फॉर्मर इसरो के जो इंजीनियर हैं उनके द्वारा यहां पर ये चीजें आगे देखने को मिली। तो ये कहीं ना कहीं आगे आने वाले टाइम में प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन इस फील्ड में काफी शानदार देखने को मिल सकता है। तो मेजोरिटी ऑफ सैटेलाइट जो है वो आप लोगों को लियो ऑर्बिट में देखने को मिलते हैं, लो अर्थ ऑर्बिट में, जो as a international space station भी यहां पर नजर आता है। पृथ्वी के पास में होता है और पृथ्वी का एनालिसिस करने के लिए, सरफेस को क्लोजली मॉनिटर करने के लिए काफी इंपॉर्टेंट इनको माना जाता है। तो इंपॉर्टेंट है, याद रख सकते हैं आप लोग। कई सारी इंटरेस्टिंग न्यूज है दोस्तों, और अगर आप लोग डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए तो स्टार लगाने वाली बात है। अभी बताऊंगा इंटरेस्टिंग क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज है, स्टार लगा लेना। ऐसे क्वेश्चन अक्सर पूछे जा सकते हैं आप लोगों से। हिस्ट्री में आप लोगों ने देखा हमारी शानदार हिस्ट्री रही है, काफी शानदार तरीके से। इवन नेवी के अंदर भी जाओगे तो काफी शानदार हमारी स्ट्रेटजी बनाने वाले लोग, हमारी हिस्ट्री काफी अच्छी रही है, ठीक है। फादर ऑफ इंडियन नेवी किसको बोलते हैं बताइए जरा। अभी यहां पर आर्मी के द्वारा एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया जिसका नाम यहां पर रखा गया उद्भव, ठीक है। उद्भव का मतलब क्या है कि रीडिस्कवर करेंगे अपनी हेरिटेज को, और उसमें हम लोगों ने स्टेट क्राफ्ट जहां जहां पर भी हम लोगों ने पास्ट में कुछ काम ऐसे किए हैं तो एंशिएंट टेक्स्ट में उसको डिस्कवर करने की बात की जा रही है। तो प्रोजेक्ट इंडियन आर्मी का है, ये इंडिजिनस मिलिट्री नॉलेज को यहां पर इकट्ठा करेंगे, तो उद्भव प्रोजेक्ट उसी का नाम यहां पर रखा गया है इंडियन आर्मी एंशिएंट टाइम में, जिसमें कौटिल्य भी आप लोग यहां पर बोल सकते हो चाणक्य साहब के द्वारा, क्योंकि किसी इंसान को सड़क से उठाकर उसको राजा बना देना तो इससे कोई एक स्ट्रेटेजिक, एक स्ट्रेटेजिकल पर्सन ही ऐसा काम कर सकता है। तो कैसे हम लोगों ने हिस्ट्री के टेक्स्ट में कैसे कैसे किंगडम हुए हमारे देश के अंदर में, कैसे कैसे क्या क्या चीजें सबको स्टडी कर कर यहाँ पर इंडियन आर्मी जो है वो यहाँ पर मिलकर काम कर रही है United Service Institute of India के साथ में। और ये एक तरह का थिंक टैंक है कि हम लोग अपनी हिस्ट्री से क्या सीख सकते हैं। हमारी हिस्ट्री इतनी डीप है ना, उससे हम लोग बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो उसी में से एक उद्भव यहां पर निकल कर आएगा। और आप लोगों ने अक्सर सुना भी होगा, चाणक्य साहब के द्वारा तो बोला भी जाता है दूसरों की गलतियों से सीखो। तो ये एक काफी इंपॉर्टेंट एक इनिशिएटिव आप लोग यहां पर बोल सकते हो। तो मेरी तरफ से तो स्टार है और सैल्यूट है। इस तरीके का प्रोजेक्ट अगर चलता है तो यहाँ पर शानदार तरीके से एक बहुत ही बेहतरीन नॉलेज निकल कर आएगी। पुराने टाइम पे कैसे गोरिल्ला वॉरफेयर देखने को मिलते थे, कैसे कैसे इक्विपमेंट यूज किए जाते थे। बाहुबली मूवी आप लोगों ने देखी है ना, उसके अंदर में भी एंशिएंट टेक्नोलॉजी को दिखाया गया काफी लार्ज स्केल पर। तो काफी अच्छा इनिशिएटिव है मेरे हिसाब से। तो, तो एक तरीके से ऑल द बेस्ट, कहीं ना कहीं इंडियन आर्मी को शानदार तरीके से ये नॉलेज का पता सबको होना चाहिए। जब भी दो देश आपस में लड़ते हैं तो सबसे ज्यादा खतरनाक होता है कि ऐसे वेपन का इस्तेमाल न कर लें जिससे मानवता जो है वो त्राहिमाम करने लगे। अभी फॉस्फोरस, ये यहाँ पर एक पर्टिकुलर गैस के इस्तेमाल करने के बारे में बात की गई जिसको वाइट फॉस्फोरस वेपन बोला गया, कि यहाँ पर उसका इस्तेमाल किया गया है इसराइल के द्वारा जब यहाँ पर इसराइल और गाजा के बीच में झड़प चल रही थी, ठीक है। तो उसके चलते यहाँ पर ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है कि इस पर्टिकुलर बॉम्ब के बारे में, ये ऐसा बॉम्ब है, ये अगर आप लोगों को बेसिकली किसी भी तरीके से यहां पर इंसान की बॉडी के अंदर चला जाए तो उसका रेस्पिरेटरी सिस्टम को बर्बाद कर देगा, स्किन को बंद कर देगा, फ्लैश बर्न आप लोगों को देखने को मिलेगा जो कि विजन इंपायरमेंट यानी कि आंखें बिल्कुल बर्बाद कर देगा। तो ये समझो कि इंसान को इस, इस लेवल पर ले जाके रख देगा कि वो जिंदा रहने से अच्छा मर ही जाए, अब इंसान किसी काम का नहीं है। तो ऐसी चीज अगर इस्तेमाल होती है तो वो कितनी ज्यादा ह्यूमैनिटी के लिए खतरनाक हो सकती है। और पास्ट में ये माना जाता है कि इसका 2004 में यूएसए ने इराक के खिलाफ इस्तेमाल किया, 2007 में इथोपिया ने सोमालिया के खिलाफ इस्तेमाल किया, 2011 में भी यहां पर इसका इस्तेमाल किया गया अफगानिस्तान के अंदर में, इसराइल के द्वारा गाजा के अंदर में, सऊदी अरेबिया के द्वारा यमन के अंदर में, और यूएसए के द्वारा यहां पर इराक सीरिया के अंदर में जो टेररिस्ट ग्रुप थे उनके खिलाफ इसका इस्तेमाल किया गया। तो सोचने वाली बात है यार ये सारी कि किस तरीके से चीजें लेकर चल रहे हैं और कहां पर जाकर ये रुकेगी, तो कहीं ना कहीं खतरनाक है बहुत ज्यादा। हमारे पास में एक मिसाइल सिस्टम है जिसको आप लोगों ने सुना होगा, अग्नि मिसाइल सिस्टम हम लोग बोलते हैं। ऐसी तरीके से यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जिसका नाम है जेरिको। जेरिको मिसाइल सिस्टम किसका है अगर मैच करने के लिए आए तो याद रखना इसराइल का है। ये खतरनाक एक ऐसा है कि मतलब ये समझो कि तबाही मचा सकता है। जेरिको मिसाइल सिस्टम इसराइल का ओरिजिनल बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम आप लोगों को देखने को मिलेगा। 1960 में इनके द्वारा इस इनिशिएट किया गया था। ये कोलेब्रेशन में यहां पर फ्रांस और ये बेसिकली जब यहां पर इनिशिएट किया गया कोलेब्रेशन विद द फ्रांस, और फ्रांस ने विड्रॉ कर लिया आगे चलकर इसमें, ठीक है। First Israeli intercontinental ballistic missile system आप लोगों को देखने को मिलता है। टेस्ट किया गया 2008 में और ये सर्विस में आ गया 2011 में। सोचो कोई चीज अगर स्टार्ट करते हैं बनानी तो इतनी आसानी से नहीं बनती है। 1960 में स्टार्ट की और पहली बार टेस्ट किया गया 2008 में और सर्विस में आया 2011 के अंदर में। तो ये याद रखना, ये जैसे हमारी अग्नि सिस्टम है, जैसे अलग-अलग सिस्टम है, ऐसे यहाँ पर इसराइल के अंदर में इनका ये सिस्टम आप लोगों को देखने को मिलेगा।
एक मिलिट्री एक्सरसाइज के बारे में आप लोग याद रखना, और बात की जा रही है इंडिया के बारे में और इसी के साथ में यहां पर बात की जा रही है मलेशिया के बारे में। तो यहां पर एक्सरसाइज का नाम है हरिमाऊ। हरिमाऊ शक्ति एक्सरसाइज जो है इंडिया और किसके पास में है, ये बेसिकली यहां पर ये मलेशिया के बीच में है। एम क्या है कि कैसे मिलिट्री का कोऑपरेशन हम लोग इनहेंस कर सकते हैं, मल्टी डोमेन ऑपरेशन कैसे चला सकते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट यहां पर यह है कहीं ना कहीं कि ये एक्सरसाइज कहां कहां पर देखने को मिलती है। तो एक बार हमारे देश में, एक बार यहां पर उनके देश में। तो लास्ट वाली थी इनके देश में, अब की बार हमारे देश में, फिर नेक्स्ट वाली इनके देश में। तो इससे आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, क्वेश्चन भी अगर बने और इंडिया और यहां पर मलेशिया के रिलेशन के बारे में भी लिखने के लिए आए तभी भी आप लोग यहां पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके के डिफेंस रिलेशन का भी एक पॉइंट आप लोगों का बन सकता है। हमारे देश का जो आईएनएस सुमेधा है उसकी डिप्लोमेटिक टाई आप लोगों को स्टैंड देखने को मिली, पोर्ट विजिट किया गया कहां पर, नाइजीरिया और इसी के साथ में लागोस के अंदर में। तो क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो ये आप लोग हल्का सा इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं तो ये कहां कहां पर किस तरीके से चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है। नेक्स्ट यहाँ पर गाजा का जो रफा बॉर्डर था वो काफी ज्यादा न्यूज में था। रफा क्रॉसिंग को लेकर यहाँ पर कई सारी बातें डिस्कस की गई थी। तो याद रखना यहाँ पर गाजा वाला एरिया ये हो गया, यहां से रफा क्रॉसिंग करके ये सनाई पेनिनसुला में जाने की यहां पर बात की जा रही थी, जिसकी वजह से यहां पर ये काफी ज्यादा न्यूज में आया था। तो इसको आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। क्वेश्चन बने कि कहां पर ये लोकेटेड है तो उसको लेकर हल्का सा आइडिया आप लोग रखिएगा, क्योंकि मैप बेस्ड क्वेश्चन आप लोग का डायरेक्टली यहां से बन सकता है। और ये पर्टिकुलर रीजन मेडिटेरेनियन एरिया हो गया, और यहाँ पर रेड सी आप लोगों को देखने को मिलता है, इधर सऊदी अरेबिया, यहाँ पर जॉर्डन, इजराइल, ये कायरो है। और ये कौन सी रिवर है इसका नाम आप लोग बता दो, देखता हूं कौन बताता है आप में से। यहां पर हम लोग बात करेंगे इंडिया और नेपाल के रिलेशन के बारे में, और यहां पर बात की जा रही है सप्तकोसी डैम के बारे में। तो सप्तकोसी डैम में पानी को रिड्यूस करने की बात चल रही है। ये कोई नहीं पूछेगा कहां पानी बढ़ गया कहां घट गया, पर हाँ इस पर्टिकुलर डैम के बारे में और इस पर्टिकुलर रिवर के बारे में आप लोगों से जरूर पूछा जा सकता है कि कहां पर है ये रिवर और कहां पर है ये डैम। तो मल्टीपर्पज डैम है जो कि आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा कोसी रिवर के साथ में, आप लोगों को याद होगा, ठीक है। तो यहां पर ये जो पर्टिकुलर रिवर है ये इतनी इंपॉर्टेंट है कि इसको बिहार का सोरो कहा जाता है कि मैक्सिमम बिहार के अंदर में बाढ़ जो है आप लोगों को देखने को मिलती है। तिब्बत, नेपाल और इंडिया के अंदर में फ्लो होते ही ये एक ट्रांस बाउंड्री रिवर देखने को मिलेगी। सप्तकोसी रिवर को यहां पर इसके ऊपर डैम बनाया गया जिसको इंडिया के अंदर में कोसी और नेपाल के अंदर में सप्तकोसी के नाम से जानते हैं। तो अलग अलग नाम है एक इंसान के बोल सकते हो। तीन ट्रिब्यूटरी है, सन कोसी, अरुण कोसी और यहां पर तामूर कोसी। अरुण के ऊपर भी डैम बनाया गया था रिसेंटली, अभी वो भी काफी ज्यादा न्यूज में था। और ये काफी इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सिल्ट और सैंड जो है आफ्टर ब्रह्मपुत्रा इसके अंदर में आप लोगों को देखने को मिलता है। और बिहार का सोरो भी इसको कहा जाता है। तो बिहार के अंदर में स्टेट पीसीएस की अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को तो कम से कम इसके बारे में जरूर पता होना चाहिए, ठीक है। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट न्यूज आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी इंडियन सोसाइटी के बारे में, जिसके बारे में आप लोगों को पता भी होना चाहिए क्योंकि बहुत ही ज्यादा हा हुल्ला इसके ऊपर देखने को मिल रहा था उस टाइम पर भी जब ये पर्टिकुलर न्यूज आई।
ये जो पर्टिकुलर न्यूज है ये है बिहार के कास्ट सर्वे के बारे में। ये कास्ट सर्वे है ना कि सेंसस है। सेंसस जो रहता है उसकी अथॉरिटी सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में है, पर सर्वे जो है वो स्टेट गवर्नमेंट भी कंडक्ट करा सकती है। क्योंकि जब बिहार ने बोला कि हम लोग सर्वे कराएंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो कोर्ट में पहुंच गई, बोली कि हम लोग ही करवा सकते हैं बस सर्वे भी। तो यहां पर कोर्ट ने बोला कि भाई साहब आप लोग पता है कि वहां पर मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली जो है वो जनता के द्वारा चुनकर आए हैं, तो उनको पता तो होना चाहिए कि कौन कौन सी कम्युनिटी कितनी है, तो अपने आप करवा सकते हैं सर्वे, आप लोगों की जरूरत क्या है, आप सेंसस कंडक्ट कराओ। तो बिहार कास्ट सेंसस जो रिपोर्ट है इसको बिहार बेस्ड सर्वे भी आप लोग बोल सकते हैं। इसमें बोला गया कि एक्सट्रीमली बैकवर्ड कम्युनिटी को जब यहां पर काउंट किया गया तो उसमें 63% पॉपुलेशन यहां पर ये देखने को मिली और इसके बेस पर इन्होंने अब रिजर्वेशन देना भी स्टार्ट कर दिया है, उसको भी इंक्रीज कर करना उसको भी इंक्रीज करना स्टार्ट कर दिया है। आप लोगों को पता है हमारे देश के अंदर में अगर मैं बात करूं टोटल रिजर्वेशन के बारे में, इंदिरा साहनी जजमेंट आया था हमारे देश के अंदर में, उसने ये बोला था कि रिजर्वेशन जो है वो मैक्सिमम से मैक्सिमम जो है 50% होना चाहिए। इसलिए हमारे देश में अब तक का फिफ्टी फोर्टी नाइन पॉइंट ये आप लोगों को रिजर्वेशन देखने को मिलता था 49.50। पर लेकिन इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का रिजर्वेशन जैसे ही दिया गया तो 10% रिजर्वेशन बढ़ गया। अब यही जो है fifty nine, fifty nine point five zero reservation हो गया, ठीक है, ये आप लोग यहां पर देख सकते हैं। तो आज की डेट में टोटल रिजर्वेशन हमारे देश के अंदर में ये आप लोगों को देखने को मिलता है। अब इसके अंदर भी इंक्लूड इंक्रीज करने की बात की जाएगी तो फिर आगे और पता चलेगा। अभी यहां पर यह बताना है कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को जो रिजर्वेशन दिया गया था संविधान के अंदर में कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करके ये रिजर्वेशन दिया गया था। तो देखता हूं आप में से कौन इसका सही आंसर देता है, मैं वेट कर रहा हूं, इसका आंसर जरूर देना, पता चलेगा आप इससे कि कौन कौन सा किस तरीके से यहां पर बेसिकली रिजर्वेशन दिया जा रहा है। तो हल्का सा आइडिया इसके बारे में आप लोग होना चाहिए, ठीक है। तो ये काफी एक इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट न्यूज थी, याद रखना। हमारे संविधान के अंदर में 15वां और 16वां ये दो आर्टिकल हैं बेसिकली पार्ट थर्ड के अंदर में जब आप लोग फंडामेंटल राइट के बारे में बात करते हैं आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक का, तो 15वां और 16वां ये रिजर्वेशन प्रोवाइड कराने के लिए यहां पर बेसिकली यूज किए जाते हैं। तो इसको लेकर भी कोई कंफ्यूजन आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर भी कोई डाउट हो तो बताना, उसको दूर किया जाएगा, इसलिए डाउट बिल्कुल मत रखना, ओके। तो कैसे लगा दोस्तों आज का ये डिस्कशन? मैं आशा करता हूं आप लोगों ने अच्छे से एंजॉय किया होगा। अच्छे से का मतलब होता है कि शानदार तरीके से, ठीक है, कोई भी डाउट नहीं होगा। आई होप कि आप लोगों को सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। वीडियो को कितना रेट करोगे आप लोग यहां पर ये बता सकते हैं। बाकी एनसीईआरटी वगैरह के जो कोर्सेज हैं आप लोग उनको ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए मैंने आप लोगों को बताया था कि वहां पर अभी आप लोगों के लिए डिस्काउंट चल रहा है और फिर आगे जो है वहां पर प्राइस जो है आप लोगों को इंक्रीज होता हुआ नजर आएगा। तो अगर आप लोगों को ज्वाइन करना है सस्ते में, क्योंकि कई बार बोलते हैं कि सर पैसे नहीं है, तो फिलहाल अभी यहां पर ये आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ में शेयर करना ताकि वो जो क्लासेज हैं, जो कोर्सेज है, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाए जा सकें, क्योंकि इतने अफोर्डेबल प्राइस में आज तक किसी ने भी एनसीईआरटी का कोर्स वगैरह जो है वो लॉन्च नहीं किया है, ठीक है। तो इसलिए यहां पर बहुत ही क्वालिटी वाला, बहुत ही अफोर्डेबल कोर्स है जो कि आप लोग जाकर देखिएगा कितने शानदार तरीके से लेक्चर आप लोगों को देखने को मिलेंगे और अच्छे से सारी चीजें उसके अंदर में कवर होती है आप लोगों को नजर आएगी, ठीक है।
बाकी UPSC की तैयारी कर रहे हैं, CDS की तैयारी कर रहे हैं, आरओ एआरओ की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए भी कोर्सेज हैं एप्लीकेशन के ऊपर, उनको भी आप लोग देख सकते हैं अगर आप लोग सीरियस होकर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो, ठीक है। तो बाकी फीडबैक जरूर देना, वीडियो कैसी लगी। तो नेक्स्ट वीडियो मिलता हूं, तब तक अपना ध्यान रखिए। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद। मौज लो, रोज लो, नहीं मिले तो खोज लो, खुश रहो और अपनी पढ़ाई पर फोकस करो।